दोस्तों आज आप लोगों से एक बहुत इंपॉर्टेंट बात करनी है। चैनल को लेकर कुछ इश्यूज हो चुके हैं, वो बात मैं अभी थोड़ी देर में आप लोगों के साथ में डिस्कस करूंगा, उसको बहुत ध्यान से सुनना। फिलहाल के लिए अभी हम लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। So hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily Hindu news and editorial analysis of twentieth of September 2023। तो गाइज आज है तारीख 20 सितंबर 2023 और है वेडनेसडे। देखेंगे आज के The Hindu कंप्लीट Newspaper को, कंप्लीट Newspaper को एनालाइज करेंगे। बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले जाना है टेलीग्राम पर, वहां पे जाके सर्च बॉक्स में लिखना Deepak Yadav Education UPSC. आपको ये वाला टेलीग्राम चैनल मिलेगा, यहाँ से आप डेली बेसिस पे इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। और अगर आप मेरे साथ में पर्सनली जुड़ना चाहते हो तो इंस्टाग्राम पे जाना, वहाँ पे जाके अगेन आपने लिखना है Deepak Yadav Education, मेरा प्रोफाइल मिलेगा जहाँ पे थर्टीन थाउजेंड से ज़्यादा लोग ऑलरेडी जुड़ चुके हैं। आप भी मेरे साथ में पर्सनली जुड़ सकते हो। नाउ हमेशा की तरह स्टार्ट करेंगे आज हम लोग अपने एक मैप के क्वेश्चन के साथ। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है अनामुडी शोला नेशनल पार्क को कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड, इसको अच्छे से मैप में देखना। Then उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर 2015 के साल में पूछा गया था। आपको पता होगा डेली बेसिस पर हम लोग एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या बोलता है, Which one of the following is associated with the issue of control and phasing out of the use of ozone depleting substances? मतलब कि जो नीचे ऑप्शन में आपको चार बॉडीज दी गई हैं, इनमें से कौन सी एक ऐसी बॉडी है जो कि ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंस, आपको पता है ना ओजोन लेयर जो कि हमें जो सन की अल्ट्रावायलेट रेज हैं उससे बचाने का काम करती है। तो अभी क्या होता है, ओजोन लेयर को ख़त्म करने के लिए या ओजोन लेयर को डैमेज करने वाले कई सारे सब्सटेंसेस हैं, तो वही उसी को हम लोग बोलते हैं ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंसेस। तो वो जो सब्सटेंसेस हैं उनको ख़त्म करने के लिए, उसको कंट्रोल करने के लिए कौन सा एक ऐसा बॉडी आपको देखने को मिलेगा। तो ऑप्शन नंबर ए बोलता है Bretton Woods conference, option number B Montreal protocol, option number C Kyoto protocol या option number D Nagoya protocol. तो इसका सही आंसर सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है, एटलीस्ट सभी को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पर बोलता हूँ। बाय the way इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर भी प्रोवाइड करवा दिया है, वहां से भी आप इसको चेकआउट कर सकते हो। और अगर वहां पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो चलो शुभ आरंभ करते हैं। और अब जो मैं आपको एक इंपॉर्टेंट बात बता रहा था वो बात आप लोग ध्यान से सुनना। दोस्तों कल चैनल पर एक कॉपीराइट स्ट्राइक आ चुका है, अब उसी वजह से यार कल से मेरा बहुत ज़्यादा दिमाग ख़राब है। ये दोस्तों ये जो कॉपीराइट स्ट्राइक है ना, ये बेसिकली The Hindu की साइड से आया है। और The Hindu की साइड से कॉपीराइट स्ट्राइक आने की वजह क्या है, हम लोग The Hindu Newspaper का यूज़ कर रहे थे वीडियो के अंदर, इस वजह से।
और ये स्ट्राइक भी पुराने वाले वीडियो लगभग 2 अगस्त वाले वीडियो में आया था, वो वीडियो अभी यूट्यूब से टेक डाउन कर लिया गया है, हटा दिया गया है। यहाँ पे जो कॉपीराइट ओनर हैं वो आप देख पाओगे, the Hindu group publishing private limited. तो उन्होंने यहाँ पर The Hindu Newspaper का डायरेक्टली यूज़ करने से मना कर रखा है, ठीक है। और आपको पता है चैनल ख़त्म होने में केवल 3 स्ट्राइक चाहिए होती है, 3 में से एक स्ट्राइक ऑलरेडी आ चुकी है। तो अभी यहाँ पर मेरी बातचीत चल रही है, देखो जैसे तैसे यहाँ पर ये स्ट्राइक रिमूव हो जाता है तो अच्छी बात है, नहीं तो फिर हमें यहाँ पर जो वीडियोज़ हैं वो उसी तरीके से लेकर चलने पड़ेंगे। देखो वीडियोज़ हमें पीपीटी बेस्ड बनाने पड़ेंगे, चाहे स्ट्राइक हटे या ना हटे, ठीक है। तो ऑब्वियस सी बात है आप लोग मेरी इस बात को समझोगे। कई सारे लोग ऐसे होंगे जो कि बात को समझेंगे नहीं, क्योंकि उनका कहना होता है सर डायरेक्टली Newspaper से पढ़ाओ। आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, Newspaper आप कहीं से भी डाउनलोड कर सकते हो, आपको पता है काफ़ी सारी जगह पर मिल जाता है। और अच्छा होगा कि आप अपना सब्सक्रिप्शन ले लो एक Newspaper का। फिर उसके बाद आप आर्टिकल्स देखोगे, वो सारे आर्टिकल्स का एक्सप्लेनेशन मैं आपको यहाँ पे बढ़िया तरीके से देने वाला हूँ। दोस्तों वीडियो में 1% भी फ़र्क नहीं आएगा, ये बात आप लिख के रख लेना। लिख के रखने का मतलब है जैसा डिस्कशन पहले चल रहा था पॉसिबल है उससे 100 गुना ज़्यादा डिस्कशन बेटर हो जाए अब, क्योंकि अब यहाँ पर मुझे थोड़ा सा और फ्री हैंड मिल गया है। वहाँ पे थोड़े रिस्ट्रिक्शंस होते थे यार Newspaper से बाहर जाने के लिए, अभी यहाँ पर मैं आपके सामने और बेहतर कंटेंट लेकर आ सकता हूँ, ठीक है। और आज हम लोग चेक भी करेंगे। आज तो खैर मैंने यहाँ पर The Hindu का पूरा वीडियो क्रिएट किया है, वीडियो लेट भी हो गया है। यार मैं अभी ना आपको सच्ची बताऊँ 24 घंटे से मैं सोया नहीं हूँ। अभी मेरे यहाँ पर सर में दर्द हो चुका है ये स्ट्राइक देख देख के, बातचीत करके। लेकिन यार ये अभी देखते हैं किस तरीके से रिमूव होगी, ठीक है। तो जैसे यहाँ पर रिमूव होती है मैं आप लोगों को इसके बारे में इन्फॉर्म करूँगा। बट ऑब्वियस सी बात है, देखो यार एक चीज़ ये भी है ना कि बड़ी मुश्किल से यहाँ तक पहुँचे हैं, और यहाँ तक पहुँचने के बाद में अगर इस तरीके की जो चीज़ अपने साथ होगी तो ऑब्वियस सी बात है वो थोड़ा सा हमारे लिए प्रॉब्लम वाली बात होती है। और यहाँ पे कहीं ना कहीं दुख होता है इन सब चीज़ों को देखकर कि यार यहाँ तक किस तरीके से पहुँचे हैं। खैर कोई बात नहीं, जो होगा वो अच्छे के लिए होगा। अब जो हो रहा है वो भी ऑब्वियस सी बात है अच्छे के लिए हो रहा है। तो आप लोग चेक कर सकते हो आज का जो वीडियो है, आज का वीडियो आपको और बेस्ट कंटेंट मैं आपको प्रोवाइड करवाने की कोशिश करूंगा और बेहतरीन तरीके से प्रेजेंटेशन होगा। और ऑब्वियस सी बात है हमें इस तरीके का प्रेजेंटेशन करना भी चाहिए था। मैं पहले कई कुछ समय से, मतलब कुछ समय पहले से कोशिश करने चाह रहा था, लेकिन यार मैं ना थोड़ा सा आलस कर गया कि डायरेक्टली यार Newspaper यूज़ कर लो और उससे डायरेक्टली यहाँ पे कंटेंट बना दो। लेकिन वो चीज़ यहाँ पे कहीं ना कहीं ऑब्वियस सी बात है गलत है, क्योंकि यहाँ पे वो Newspaper किसी और की प्रॉपर्टी है, सिंपल सी बात है। मैं पहले कोशिश करने वाला था, कई बार मैंने बीच में कोशिश करके देखी, लेकिन मैंने सोचा यार इसमें थोड़ा सा टाइम लग रहा है, लेकिन टाइम लगा आज। आज मैंने पूरा कंटेंट तैयार किया, लेकिन यहाँ पर मैंने सोचा यार टाइम बड़ी लगा है, लेकिन ये वर्थ है।
और यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें आपको डायरेक्टली कंटेंट के बेसिस पर मिलेगी, आपको कुछ नोट डाउन करना आप आराम से कर सकते हो। वहाँ पर आपको पता है जो बैकग्राउंड डेटा है उसको स्क्रीन पर नीचे की साइड में देखना पड़ रहा था, उसमें काफ़ी प्रॉब्लम्स भी हो रही थी, फुल स्क्रीन पर वो डेटा आ भी नहीं रहा था। तो उससे कई गुना ज़्यादा बेटर डिस्कशन मैं कर दूंगा। और ऑब्वियस सी बात है आज हमारा इस तरीके का जो पीपीटी बेस्ड डिस्कशन होगा The Hindu का, वो पहला डिस्कशन होगा। तो धीरे धीरे ढेर सारे इंप्रूवमेंट्स होते रहेंगे और धीरे धीरे जो मेरा काम करने का स्पीड है, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है ये स्पीड बहुत स्लो हो गई थी। बीच में मैं यहाँ पर पीपीटीज़ बनाता था बट कुछ समय से पीपीटीज़ बनानी छोड़ दी थी, बट आज इसको क्रिएट किया है तो बहुत समय लगा है। ऑब्वियस सी बात है कि आप लोगों का जो सपोर्ट चाहिए होता है वो सपोर्ट जैसा अभी तक मिल रहा है वो आगे भी मिलेगा, ठीक है। अब कुछ टाइम तो डिस्कशन दोस्तों ऐसे ही चलेगा, बाकी देखते हैं प्रॉब्लम्स कैसे रिजॉल्व होंगी। बाकी प्रॉब्लम्स यार आती जाती रहती हैं, हर चीज़ का सोल्यूशन होता है, इसका भी सोल्यूशन ये निकाला गया है। चलो फिर अब बिना कोई देरी करे डिस्कशन की शुरुआत करते हैं। हमारा सबसे पहला जो आर्टिकल और खासकर कह सकते हो आज का हमारा थंबनेल वाला आर्टिकल। अब थंबनेल में मैंने मेंशन कर रखा है समुद्रयान मिशन के बारे में। जैसे कि हम लोगों ने कई सारे ऑलरेडी मिशंस लॉन्च कर दिए हैं। चंद्रयान थ्री हम लोगों ने लॉन्च किया, चांद के साउथ पोल पर जो भारत है वो लैंड कर चुका है। दूसरा आदित्य एल वन सूर्य की तरफ बढ़ रहे हैं। आज न्यूज़ भी निकल कर आई है कि जो एल वन पॉइंट है, लैग्रेंज वन पॉइंट है, वहाँ तक अब यह रास्ता जो है वो तय कर रहा है हमारा आदित्य एल वन। अब चंद्रयान थ्री और आदित्य एल वन के बाद में जो तीसरा एक सबसे बड़ा मिशन होने वाला है वो है समुद्रयान मिशन। समुद्रयान मिशन यानी कि समुद्र की गहराई में जाएगा अब की बार भारत। और यहाँ पे हम लोग यूज़ करने वाले हैं मत्स्य सिक्स थाउजेंड। मत्स्य सिक्स थाउजेंड बेसिकली ये आपको सबमर्सिबल व्हीकल देखने को मिलेगा जिसका हम यूज़ करेंगे समुद्र की गहराई तक जाने के लिए। ढेर सारे न्यूज़ आर्टिकल्स आप देख पाओगे, चाहे वो बिजनेस टुडे हो चाहे वो लाइव मिंट हो, सभी ने यहाँ पर इसके बारे में बहुत डिटेल से डिस्कशन किया हुआ है। आओ थोड़ा सा डिटेल से डिस्कस करेंगे कि आखिरकार ये मत्स्य सिक्स थाउजेंड है क्या। तो न्यूज़ क्या है, न्यूज़ में आपको बता चुका हूँ ऑलरेडी कि भारत अब यहाँ पे समुद्रयान मिशन की तरफ बढ़ चुका है। हम लोग यहाँ पे मत्स्य सिक्स थाउजेंड इस वाले व्हीकल का यूज़ करेंगे। समुद्र के अंदर लगभग छः हज़ार मीटर की गहराई तक जाएंगे, स्पेशली बे ऑफ बंगाल वाले रीजन में। कितने लोग जाने वाले हैं, तो स्पेशली यहाँ पर इस व्हीकल के अंदर में तीन लोगों को बैठा कर भेजा जाएगा समुद्र के अंदर छः हज़ार की मीटर की गहराई तक। तो दोस्तों ये जो व्हीकल है ना, इसको हम लोग मैंड सबमर्सिबल बोलेंगे क्योंकि इसमें हम लोग इंसानों को बैठा कर भेजेंगे। इस व्हीकल को किसने डेवलप किया है, तो सबसे पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट जो कि वन डे एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से रेलिवेंट है, तो इस व्हीकल को डेवलप करने वाली बॉडी का नाम है N I O T, that is National Institute of Ocean Technology, Chennai based ये बॉडी है। ध्यान रखना इसके बारे में, पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट जो एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। क्वेश्चन यह है कि हम लोग समुद्र के अंदर क्यों जा रहे हैं, ताकि डीप सी डीप ओशन जो है हमारा, समुद्र की जो गहराई है उसको थोड़ा सा और ज़्यादा एक्सप्लोर किया जा सके, वहाँ पे कौन कौन से मिनरल रिसोर्सेज है उसके बारे में कुछ जानकारी ली जा सके।
और अगर हम यहाँ पर ये काम कर पाते हैं, ऑब्वियस सी बात है कर पाएंगे, सक्सेसफुल भी होंगे, तो इससे जो भारत है वो कहीं ना कहीं छः कंट्रीज़ की लिस्ट में ऐड हो जाएगा जिन्होंने ये काम ऑलरेडी कर लिया है। फॉर एग्जाम्पल ये काम करने वाला अमेरिका ऑलरेडी काम कर चुका है, यूएस के बाद रशिया हो गया, जापान हो गया, फ्रांस हो गया, चाइना हो गया। ये जो पांच देश हैं ये ऑलरेडी यहाँ पर ये कदम उठा चुके हैं। इन्होंने यहाँ पर अंडर सी एक्सप्लोरेशन किया हुआ है, 5000 से ज़्यादा गहराई में ये जा चुके हैं, 5000 से मीटर की ज़्यादा गहराई में जा चुके हैं। तो अब यहाँ पे भारत की बारी है और भारत ये काम करते ही इसी लिस्ट में ऐड हो जाएगा। क्वेश्चन यहाँ पर ये इसका ऑब्जेक्टिव क्या है मैं आपको बता चुका हूँ। ओशन के अंदर थोड़ा सा एक्सप्लोरेशन करना, प्लस इससे टूरिज्म भी प्रमोट होगा, ओशन के बारे में जो जानकारी है वो भी हमारे पास में बढ़ती हुई नजर आएगी। दोस्तों ये जो व्हीकल आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, इस व्हीकल को जब डेवलप किया गया है ना, इसकी कुछ स्पेशलिटी है। ये समुद्र की गहराई में जाकर लगभग 12 घंटे तक ऑपरेट कर सकता है, 12 घंटे तक लगातार वर्क कर सकता है। उससे भी इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर यह है कि अगर मान लो कोई इमरजेंसी हो जाती है तो उस इमरजेंसी के पर्पज़ से या ह्यूमन सेफ्टी के पर्पज़ से लगभग ये 96 आवर्स तक भी ऑपरेट कर सकता है। ये यहाँ पर इसकी खास बात है। किस चीज़ से बना हुआ है? लगभग कह सकते हो 80 एम एम थिक टाइटेनियम एलॉय से यहाँ पर इसको बनाया गया है और कहीं ना कहीं 600 टाइम्स तक के जो प्रेशर है उसको भी ये झेल सकता है। इस तरीके की कैटेगरी के अंदर में इसको रख कर तैयार किया गया है। दोस्तों उसके बाद में यहाँ पर बोला यह जा रहा है कि जो ये पूरा का पूरा व्हीकल है ये किस चीज़ के ऊपर कह सकते हो रिलाई करके काम करने वाला है, तो ग्रेविटी, वाटर और लिथियम आयन बैटरीज जो हैं, ये तीन चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है जो कि इस पूरे के पूरे व्हीकल को पावर देंगी, जिसके बेसिस पर यहाँ पर पूरा ये व्हीकल काम करने वाला है। समुद्रयान मिशन के कुछ बेसिक की फैक्ट्स हैं जो कि आपको पता होना चाहिए, स्पेशली मेंस के पर्सपेक्टिव से भी। मेंस में आपसे 150 नंबर, 250 नंबर में जो क्वेश्चन है वो पूछ लिए जाते हैं। तो समुद्रयान मिशन को लेकर क्या है, ये भारत का पहला मैंड मिशन है, यानी कि पहला ऐसा मिशन जहां पर हम इंसानों को खासकर समुद्र के अंदर भेजने वाले हैं ताकि उस डीप ओशन की स्टडी की जा सके, वहाँ की बायोडाइवर्सिटी के बारे में और सारी जो जानकारी है वो हम लोग ले सकें, वहाँ को और ज़्यादा एक्सप्लोर कर सकें। आपका एक क्वेश्चन होगा, क्या इस मिशन से जो हमारा डीप ओशन है उसमें कोई हलचल नहीं होगी, मतलब उस एरिया को हम डिस्टर्ब नहीं कर रहे होंगे? तो दोस्तों यहाँ पे बताया जा रहा है कि इस समुद्रयान मिशन से कोई भी ऐसा डिस्टर्बेंस क्रिएट नहीं होगा, ठीक है, केवल और केवल ये एक्सप्लोरेशन के पर्पज से जा रहा है, कोई यहाँ पर प्रॉब्लम्स क्रिएट नहीं की जाएंगी, तो शांतिपूर्वक जाएगा और शांतिपूर्वक ये बाहर आ जाएगा, ठीक है। तो इससे कोई भी यहाँ पर प्रॉब्लम्स नहीं क्रिएट होंगी, कोई भी डिस्टर्बेंस नहीं क्रिएट होगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर अगर हम लोग इस प्रोजेक्ट की बात करेंगे तो कहीं ना कहीं ये प्रोजेक्ट भारत सरकार का जो ब्लू इकोनॉमी पॉलिसी है ये कहीं ना कहीं इस पर्पज़ से हम लोग लेकर चल रहे हैं, क्योंकि आपको पता है ब्लू इकोनॉमी के तहत हमारा टारगेट है कि किस तरीके से जो हम ओशन है उसका यूज़ कर सकें अपनी अर्थव्यवस्था को और ज़्यादा इंक्रीज़ करने के लिए, अपनी इकोनॉमी को और ज़्यादा यहाँ पे प्रमोट करने के लिए। दूसरी चीज़ यहाँ पे ये जो पूरा का पूरा मिशन है इसको चलाएगा कौन, यानी इस मिशन के पीछे पूरा का पूरा मंत्रालय कौन सा होगा, तो वह है मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस। इसके बारे में जरूर ध्यान रखना, मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के बारे में डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जा सकता है। UPSC ने भी कई सारे क्वेश्चंस डायरेक्टली पूछे हैं कि ये जो मिशन है ये कौन से मंत्रालय के अंडर में आता है। तो मिनिस्ट्री ऑफ साइंस इसकी एक नोडल मिनिस्ट्री है जो कि यहाँ पर इस एम्बिशियस मिशन को यहाँ पे लागू करेगी।
अब लास्ट में एक सवाल और आता है, सर ये मिशन काम कैसे करेगा? तो दोस्तों मिशन काम कैसे करेगा उसके लिए आपने ये वाला फोटो देखना है, ठीक है। इस वाले फोटो में यहाँ पर सारी की सारी जो इन्फॉर्मेशन है वो डिटेल से दी गई है, जैसा यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे। सबसे पहली चीज़ यहाँ पे हम लोग एक्सप्लोरेशन करेंगे, मैंने आपको समझाया यहाँ पे किस तरीके से बॉडी बनी हुई है इस व्हीकल की, वो मैंने आपको समझा दिया है। अब उसके बाद क्या होगा, देखो समुद्र के बीचों बीच में एक जहाज़ जाएगा, उस जहाज़ में हम लोग इस व्हीकल को रखेंगे, ठीक है। और इस व्हीकल को रखने के बाद में दोस्तों क्या होगा, जो जहाज़ है वो यहाँ पर इस व्हीकल को समुद्र में उतारेगा। जैसे यहाँ पर ये व्हीकल समुद्र में उतर जाएगा, जो इसमें बैठा हुआ एक पायलट होगा, यानी जो इस व्हीकल को चला रहा होगा, वो इस व्हीकल को सीधा चलाकर अंडर वाटर में लेकर जाएगा। तो जैसे जैसे व्हीकल यहाँ पर अंडर वाटर में जाएगा दोस्तों, यहाँ पे आप देख पाओगे धीरे धीरे करके जो हमारे क्रू मेंबर्स इसमें बैठे होंगे वो आराम से जो समुद्र के आसपास का नज़ारा है वो देख पा रहे होंगे, क्योंकि यहाँ पे ग्लास यानी एक शीशे का जो पूरा विंडो है वो लगा हुआ होगा, ग्लास प्लेन का यहाँ पर यूज़ किया गया है। प्लस इतना ही नहीं, इसके अंदर में एक रोबोटिक हैंड का भी यूज़ किया गया है, यानी कि ये जो मशीन है, ये जो व्हीकल है, इसमें एक रोबोटिक हैंड होगा। अगर हमें मान लो कुछ इंपॉर्टेंट सैंपल या कुछ अद्भुत चीज़ है उसको यहाँ पर कलेक्ट करना है, तो उसको कलेक्ट करने के लिए इस व्हीकल के अंदर में जो रोबोटिक हैंड है उसका हम लोग यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, समझ में आ गया। तो इस रोबोटिक हैंड के माध्यम से उसको कलेक्ट किया जा सकता है। इस पूरे के पूरे मिशन का जो बजट है दोस्तों वो लगभग 500 करोड़ के आसपास हमको देखने को मिलता है, ऐसा भी यहाँ पे ढेर सारे जो आर्टिकल्स हैं वो ये मेंशन करते हैं। I hope आपको बेहतरीन तरीके से इसके बारे में जो सारी इन्फॉर्मेशन है वो मिल चुकी है। नव आगे आते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल पर। तो आज के Newspaper में पेज नंबर वन पर एक आर्टिकल है जहां पर वेमेन रिजर्वेशन बिल के बारे में बात की जा रही है। आपको पता होगा ये एक ऐसा टॉपिक है जिसके बारे में ऑलरेडी मैंने कई बार डिस्कशन किया हुआ है। आप लोगों को मैंने मेंस का क्वेश्चन भी दिया हुआ था, आपने मेंस का आंसर राइटिंग भी कर चुके हो वेमेन रिजर्वेशन बिल के ऊपर में। कोई बात नहीं, दोबारा डिस्कस करेंगे, एक छोटा सा रिविजन हो जाएगा, कुछ स्पेशल बातें भी आपको बताऊंगा क्योंकि आजकल ये बहुत ज़्यादा चर्चा में है। तो ये आर्टिकल दोस्तों हमारा जीएस पेपर नंबर टू पॉलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो खबर क्या है, हमारी सरकार ने इंट्रोड्यूस कर दिया है women quota bill in Lok Sabha और पीएम ने यहाँ पर सबकी सहमति की जो मांग है वो यहाँ पे की है। पहली चीज़ आप लोग ये सुनो कि आपको पता होगा जो हमारा पुराना वाला पार्लियामेंट था, गोल वाला पार्लियामेंट, उसको अभी यहाँ पर कह सकते हो छोड़ दिया गया है, ठीक है, उस पार्लियामेंट को लीव कर दिया गया है। अब नए पार्लियामेंट में सभी हमारे जो एमपीज़ वगैरह हैं वो एंटर कर चुके हैं। ये फोटो आप लोगों ने कल देखा होगा, ठीक है। यहाँ पे देख पाओगे जो हमारे प्रधानमंत्री हैं, प्राइम मिनिस्टर के साथ साथ जो दूसरे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स हैं वो सब यहाँ, दूसरे मेंबर्स हैं जो पार्लियामेंट के, वो सब यहाँ पर नए पार्लियामेंट की बिल्डिंग की तरफ जा रहे हैं, ठीक है। अब नए पार्लियामेंट की बिल्डिंग की तरफ गए, ये सब हुआ। ये सब कैसे हो रहा है दोस्तों, स्पेशल सेशन के दौरान हो रहा है, क्योंकि आपको मैं कई दिनों पहले से ही पढ़ा रहा हूँ कि हमारे जो पार्लियामेंट के जो सेशंस होते हैं वो वैसे एक साल के अंदर तीन सेशंस होते हैं, तीन बैठक होती हैं। कौन कौन से सेशंस होते हैं? सबसे पहला बजट सेशन होता है जो कि सबसे लॉन्गेस्ट सेशन भी होता है, फिर दूसरा यहाँ पे मानसून सेशन होता है और फिर तीसरा यहाँ पे हमारा विंटर सेशन होता है। मानसून सेशन ऑलरेडी समाप्त हो चुका है, बजट सेशन बात बनती नहीं है, ये भी समाप्त हो चुका है। फिर आता है हमारा विंटर सेशन, ये अभी शुरू होगा, नवंबर दिसंबर में चलेगा।
ठीक है, अब इन्हीं के बीच में नहीं मानसून सेशन और विंटर सेशन के बीच में अब की बार एक स्पेशल सेशन को रख दिया गया जो कि 18 सितंबर से लेकर 22 सितंबर तक चलना था। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख पाओगे कल जो तारीख थी, कल 19 सितंबर थी, तो यानी जो स्पेशल सेशन है वो अभी चल रहा है और 22 सितंबर तक ये स्पेशल सेशन चलेगा। इसी सेशन के दौरान जो ये विमेन रिजर्वेशन बिल है इसको पेश कर दिया गया है। ये सबसे इंपॉर्टेंट मूव है दोस्तों। अगर मैं आपको बताऊं, पिछले 27 सालों से ये मुद्दा, पिछले 27 ईयर से ये मुद्दा लगातार टलता हुआ नजर आ रहा है। तो इस हिस्टोरिक मूव के बाद में क्या हुआ है कि जो हमारे आ, मतलब सभी मैंने बताया कि क्या जो पार्लियामेंट है वो अभी चेंज हो चुका है, लेकिन यहाँ पे कहीं ना कहीं जो विमेन रिजर्वेशन बिल है लोकसभा के अंदर में इसको यहाँ पे प्रस्तुत कर दिया गया है। अब बात यहाँ पर यह है कि ये जो बिल है इसको कैसे अप्रूवल मिलता है, इसके बारे में जानकारी हमें थोड़ा सा और डिटेल से जानने को मिलेगी। अब दोस्तों यहाँ पर अगर इस बिल को अप्रूवल मिलता भी है तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि जो ये रिजर्वेशन है लोकसभा के अंदर, क्योंकि इस वेमेन रिजर्वेशन बिल के अंदर मांग यह है कि लोकसभा के अंदर जैसे 543 सीट्स आपको पता है, तो इन 543 सीटों में से लगभग एक तिहाई सीट यानी कि वन थर्ड जो रिजर्वेशन है वो यहाँ पर वेमेन के लिए होना चाहिए, महिलाओं के लिए होना चाहिए। अप्रॉक्स 180 182 सीट जो है यहाँ पर जो है वो वेमेन के लिए होनी चाहिए। ये यहाँ पर पर्पज़ है इस वेमेन रिजर्वेशन बिल का। ये बात की है मैंने लोकसभा की। लोकसभा के साथ साथ जो हमारी स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज हैं, जैसे जिस भी राज्य में स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली है, विधानसभा है, वहाँ पर भी ये रिजर्वेशन होना चाहिए महिलाओं के लिए, यानी महिलाओं के लिए अलग से यहाँ पर जो ये सीट हैं वो रिजर्व कर देनी चाहिए इन सीट्स के अंदर में। ये बेसिकली यहाँ पे पर्पज़ है। अब बोला जा रहा है जो रिजर्वेशन है लोकसभा के अंदर में ये इंप्लीमेंट होगा कब? 2029 में। आप सोच रहे होगे कि अगर 2024 में इंप्लीमेंट हो जाएगा तो ऐसा नहीं है, कम से कम 2029 तक हमें वेट करना पड़ेगा, 2029 तक यहाँ पर इसको इंप्लीमेंट किया जाएगा। फिर उसके बाद में जैसे आज की समय की बात करें, देखो यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट लाइन जो ये ऑलरेडी एडेड है। अगर आज हम लोग देखें तो हमारे लोकसभा के अंदर में जो महिलाएं, वैसे कितने टोटल मेंबर्स है, 543 मेंबर्स होते हैं, और इन 543 मेंबर्स में से केवल और केवल 82 यानी केवल और केवल 82 जो है वो महिलाएं हैं। तो ये जो नंबर है हमें इसको बढ़ाना है। तो अभी यहाँ पर अगर इन 543 में से एक तिहाई का अगर हम रिजर्वेशन कर देंगे, वन थर्ड सीट्स को रिजर्व कर देंगे, तो कम से कम अप्रॉक्स 181 सीट निकल कर आ जाएंगी। एक सौ इक्यासी सीट अलग से महिलाओं के लिए यहाँ पर रख दी जाएंगी लोकसभा के अंदर में। यही मेन पर्पज़ है इस वेमेन रिजर्वेशन बिल का। आई होप आपको यहाँ पर ये जो बात है वो अच्छे से समझ में आ चुकी है। अब थोड़ा सा यहाँ पे मैं आपको वेमेन रिजर्वेशन बिल के बारे में और डिटेल से बताऊंगा, लेकिन उससे पहले क्योंकि इसी आर्टिकल में दो आर्टिकल हैं, एक तो जो नया पार्लियामेंट की बिल्डिंग है, ठीक है, उसके अंदर सारे एमपीज पहुंच चुके हैं, हमारे प्राइम मिनिस्टर पहुंच चुके हैं, तो नया पार्लियामेंट के बारे में थोड़ी सी बात जान लेते हैं दोस्तों। ये जो नया पार्लियामेंट है ये ट्रायंगुलर शेप में है। जो हमारा पुराना वाला पार्लियामेंट आपको पता है जस्ट बराबर में ही है, वो गोल में था, लेकिन नया वाला हमारा जो है ये ट्रायंगुलर शेप में है, जैसा आप यहाँ पे ऊपर फोटो में देख भी पा रहे होंगे। ठीक है, हमारे पार्लियामेंट के अंदर में जो मेन स्पेसेस है वो लोकसभा राज्यसभा ही होती हैं, है ना। ये हमारे लोअर हाउस और अपर हाउस देखने को मिलते हैं, वो आपको दोनों हाउसेस यहाँ पर भी नज़र आएंगे, सेंट्रल लाउंज नज़र आएगा। उसके अलावा नए पार्लियामेंट की बिल्डिंग का जो थीम, आपको अगर अंदर का थीम देखोगे तो लोकसभा का थीम है पीकॉक जो हमारी नेशनल बर्ड है, राज्यसभा का थीम है लोटस जो हमारा नेशनल फ्लावर है, सेंट्रल लॉज का थीम है बनियान जो हमारा नेशनल ट्री है। बाकी दोस्तों यहाँ पर जो है नेशनल एम्बलम है वो भी यहाँ पर ये जो नया पार्लियामेंट बिल्डिंग है इसके ऊपर रखा गया है, एक बड़ा सा एम्बलम, पता होगा पिछले साल इसको लेकर काफ़ी बड़ी कंट्रोवर्सी भी हो गई थी। बाकी यहाँ पे कैपेसिटी की बात करेंगे तो लोकसभा की जो सीट की कैपेसिटी है वो लगभग ट्रिपल एट है, ठीक है, आठ सौ अठासी सीट्स की कैपेसिटी यहाँ पर रखी गई है, समझ गए। राज्यसभा की जो सीट्स है लगभग थ्री एटी फोर सीट्स की कैपेसिटी यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो जो लोकसभा का हॉल है दोस्तों, और यहाँ पे आप कह सकते हो हम लोग कुछ एडिशनल सीट्स को भी रख सकते हैं, यानी कि मान लो, क्योंकि आपको पता होगा एक तो लोकसभा का सेशन अलग, राज्यसभा का सेशन अलग होता है, कभी-कभी जॉइंट सेशंस भी होता है। तो जॉइंट सेशन अगर लोकसभा राज्यसभा के होंगे तो उसके लिए सारी फैसिलिटीज़ लोकसभा में भी रखी गई है कि यानी कि लोकसभा में हम सीट्स को बढ़ा सकते हैं, ये ट्रिपल एट से बढ़ाकर ट्वेल्व हंड्रेड सेवेंटी टू तक इसको पहुंचा सकते हैं। तो यहाँ पर सीट्स बढ़ाकर जॉइंट सेशन अगर करना होगा तो लोकसभा के अंदर ही कर लिया जाएगा। इस पार्लियामेंट के वो बनाने में जो कॉस्ट लगी थी वो लगभग नाइन सेवेंटी वन करोड़ के आसपास लगी थी, ऐसा यहाँ पर मेंशन किया जा रहा है। तो नए पार्लियामेंट की बिल्डिंग को लेकर कुछ रेलिवेंट इन्फॉर्मेशन मैंने आपको यहाँ पर समझा दी है। बाकी अब आते हैं वापस अपने टॉपिक पर, यानी इसी आर्टिकल के दूसरे पार्ट पर, जिसमें बात की जा रही है वेमेन रिजर्वेशन बिल के बारे में। तो ये वेमेन रिजर्वेशन बिल के आगे ये कॉन्स्टिट्यूशन वन हंड्रेड एंड एट्थ अमेंडमेंट बिल दो हज़ार आठ क्यों लिखा हुआ है, ये भी जानना ज़रूरी है, ठीक है। ये नहीं, ये जो बिल दो हज़ार आठ, ये कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल दो हज़ार आठ क्यों लिखा हुआ है, ये जानना हमारे लिए ज़रूरी है, क्योंकि इतिहास में कई बार कोशिश की गई है इस प्रकार के बिल को लाने की, लेकिन हमेशा से यहाँ पर इस बिल को एक रिजेक्शन मिलता हुआ नजर आया है। लेकिन मैं आपको बता दूं, साल 2010 में दोस्तों ये जो बेसिकली बिल है, इस बिल को साल 2010 में नहीं 2008 में, दो, 2008 लिखा हुआ है ना, तो 2008 में राज्यसभा में ये बिल ऑलरेडी इंट्रोड्यूस कर दिया गया था, ठीक है। अब राज्यसभा में इंट्रोड्यूस कर दिया गया तो आज तक यहाँ पर ये बिल वैलिड है। कहोगे वैलिड क्यों है? क्योंकि आपको पता होगा, आपने पॉलिटी पढ़ी है, तो लोकसभा और राज्यसभा में एक बड़ा डिफरेंस यह है कि लोकसभा हर पाँच साल बाद डिसॉल्व हो जाता है, मतलब पाँच साल बाद यहाँ पर वह खत्म हो जाता है लोकसभा, लेकिन राज्यसभा तो परमानेंट है ना, राज्यसभा हमेशा रहता है। तो राज्यसभा में बिल लेकर आया गया था दो हज़ार आठ में छः मई को इंट्रोड्यूस किया गया था और आज तक यहाँ पर आप कह सकते हो इसको रेफर किया जाता है, समझ गए। तो ये यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात है। इसको बार बार कई सारी जगह पर रेफर किया, दो हज़ार दस तक यहाँ पर रेफर किया, लेकिन कह सकते हो ये बिल दो हज़ार दस में, यानी दो हज़ार आठ का जो ये बिल है ये दो हज़ार दस में पास भी हो गया था, ये दो हज़ार दस में पास भी हो गया था। तो कहोगे आज क्या ज़रूरत है, लेकिन मैं आपको बताऊं दो हज़ार दस में जब ये बिल पास हुआ था तो केवल और केवल राज्यसभा से पास हुआ था, लोकसभा से पास नहीं हुआ था। और आपको पता है अगर यहाँ पर एक बिल को कानून बनाना है तो दोनों ही यहाँ पे हाउसेस से वो बिल पास होना ज़रूरी है, प्रेसिडेंट के हस्ताक्षर होना ज़रूरी है, उनके सिग्नेचर होने ज़रूरी है। तो लोकसभा राज्यसभा दोनों से बिल पास होना ज़रूरी है, बट ये बिल राज्यसभा से पास हो गया था। इसी को लेकर यहाँ पे पूरा का पूरा जो ये मुद्दा है वापस से उठता हुआ नज़र आ रहा है।
अब क्वेश्चन यहाँ पर ये उठता है कि ये वेमेन रिजर्वेशन बिल है क्या? तो वेमेन रिजर्वेशन बिल की मोटी मोटी बातें तो वैसे आपको समझ में आ चुकी हैं, लेकिन कुछ हमारे पास में लिखने के लिए फैक्चुअल डेटा होना चाहिए। तो वेमेन रिजर्वेशन बिल का मेन मकसद है कि जो हमारा लोकसभा है और जो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज है, जो हमारी विधानसभा है, इन जगहों पर महिलाओं के लिए लगभग 33% सीट्स का रिजर्वेशन होना चाहिए। ठीक है, यानी लोकसभा में जितनी भी सीट्स होंगी, है ना, उसका यहाँ पर, और स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज में जो सीट्स होंगी उसका यहाँ पर, तो 33% के आसपास जो रिजर्वेशन है उसकी बात की जा रही है। 33% सीट यहाँ पर महिलाओं के लिए छोड़नी होंगी, उनके लिए रिजर्व करनी होंगी। ये बेसिकली मांग है वेमेन रिजर्वेशन बिल की। और इस बिल को सबसे पहली बार इंट्रोड्यूस लोकसभा में किया गया था एटी फर्स्ट अमेंडमेंट बिल सितंबर 1996 में। लेकिन आपको पता है लोकसभा में भी बिल लाने की कोशिश की गई, लेकिन बार बार ये जो बिल है ये फेल होता चला गया। ठीक है, ये इस बिल को यहाँ पर कोई अप्रूवल नहीं मिल पाया क्योंकि पाँच साल बाद लोकसभा डिसॉल्व हो गया था इस चक्कर में, क्योंकि आपको पता है अगर कोई बिल लोकसभा में आया है और उसके ऊपर यहाँ पर कोई भी डिस्कशन नहीं हो पाया है और पाँच साल बाद यहाँ पर लोकसभा डिसॉल्व हो जाता है, तो बात क्या होगा? बात ये होगा वो बिल भी फेल हो जाएगा। लेकिन राज्यसभा में ऐसा नहीं है, राज्यसभा परमानेंट है, तो वो बिल यहाँ पर इस तरीके से चलता रहता है। और मैं आपको बताऊं ये जो बिल है इसको कई बार लाने की कोशिश की है, 1998 में, 1999 में, 2002 में, 2003 में, 2010 में। हमेशा ये बिल कहीं ना कहीं मेजोरिटी ऑफ वोट्स को गेन करने में रिसीव मेजोरिटी ऑफ वोट्स को गेन करने में फेल होता हुआ नजर आया है। तो हमेशा यहाँ पर इसने फेलियर फेस किया। नाउ फाइनली आज फिर से यहाँ पर इसकी बात की जा रही है, जिसको हम लोग the return of women's reservation bill का नाम दे रहे हैं। समझ गए? अब क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि इस रिजर्वेशन बिल की ज़रूरत क्या है। ज़रूरत दोस्तों यह है कि आज के समय पर हमारे पार्लियामेंट में महिलाओं का जो ये नंबर है ये काफ़ी ज़्यादा कम है। मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। फॉर एग्जाम्पल लोकसभा में लगभग यहाँ पर 80 के आसपास महिलाएं आपको देखने को मिलेंगी। तो यहाँ पे बोला जा रहा है इंडियन पार्लियामेंट में जो महिलाएं हैं वो केवल और केवल 14% है, 14%। और ये आज 2023 की हम बात कर रहे हैं, नहीं तो अगर 2023 से पहले 15 साल और पहले की बात करें तो ये जो परसेंटेज है कम हो जाता था, ये परसेंटेज और 6 7 8 के आसपास पहुँच जाता था। समझ गए? तो यहाँ पे बात यह है कि हमारे ही देश में यहाँ पर वेमेन का रिप्रेजेंटेशन पार्लियामेंट में कम है, जबकि अगर आप दूसरे कंट्रीज़ को देखोगे, चाहे फॉर एग्जांपल नेपाल हो गया, पाकिस्तान हो गया, श्रीलंका हो गया, बांग्लादेश हो गया, इन सभी जगहों पर कहीं ना कहीं वेमेन का जो परसेंटेज है इनके हाउसेस के अंदर में वो काफ़ी ज़्यादा नज़र आता है। समझ गए? बाकी दोस्तों मैंने आपको इसके बारे में कुछ हिस्ट्री बता दी है कि किस तरीके से कोशिश किया गया था। मैं आपको बताऊं ये जो वेमेन रिजर्वेशन बिल का पूरा ओवरऑल आइडिया था, यह आइडिया आया कहाँ से? ये आइडिया आया था 1993 में। ये आइडिया ओरिजिनेट हुआ था कब? जब हमारे संविधान में सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट किया गया, तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संशोधन किया गया 1993 में। उसके बाद ही जाकर ये आइडिया हमारे दिमाग में ओरिजिनेट हो गया, क्योंकि इन संविधान के अंदर संशोधन करने से क्या हुआ था कि हमने जो हमारे ग्राम पंचायत हैं, जो हमारी लोकल गवर्नमेंट है, वहाँ पर वेमेन के लिए रिजर्वेशन रखा था।
ये अमेंडमेंट इसलिए थे ताकि यहाँ पर महिलाओं के लिए लोकल गवर्नमेंट में रिजर्वेशन होना चाहिए, जो कि है आज के समय पर। लोकल गवर्नमेंट में तो है रिजर्वेशन, लेकिन अगर हम लोग बात करते हैं लोकसभा या स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज की, तो वहाँ पर वो रिजर्वेशन नहीं है। और 2010 के बाद से आज तक यहाँ पर इसके ऊपर प्रॉपर खुलकर बात हुई नहीं इस बिल के ऊपर में। और इसका इतिहास मैं आपको बता ही चुका हूँ, कई बार इंट्रोड्यूस हुआ, कई बार यहाँ पर यह फेल हो गया, इसको अप्रूवल मिला नहीं। अब दोस्तों यहाँ पर तब से कोई बात नहीं हो रही थी, लेकिन आज 2023 में हमारे September के महीने में फिर से इस बिल को लेकर सारा का सारा जो डिस्कशन है वो स्टार्ट हो चुका है। I hope दोस्तों आपको बहुत अच्छे से सारी की सारी जो बातें समझ में आ चुकी हैं, आ चुकी हैं ना, कोई प्रॉब्लम नहीं है। वीडियो हमारा जैसा चलता था वैसे ही चल रहा है, ठीक है। इसमें कोई भी मतलब जो आपको मैं बैकग्राउंड डेटा दिखाता था ना डेली बेसिस पर, वो बैकग्राउंड डेटा मैंने यहाँ पे प्रेजेंट कर दिया है। आर्टिकल आपका ये आ गया और, और अच्छे से आपको यहाँ पर समझ में आ रहा होगा। यहाँ पे थोड़ा स्पेस भी मिल जा रहा है हमको, तो इसमें कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं कि Newspaper नहीं भी हमें यूज़ करना होगा, हमारे पास में रिस्ट्रिक्शंस होंगे तो हम उसकी बजाय इस तरीके से अपने डिस्कशंस को लेकर चल सकते हैं। और जैसा मैं आपको बोल चुका हूँ, मैं आगे इसको और ज़्यादा बेहतर कर दूंगा। अभी मेरा फर्स्ट डे है इस प्रकार से हमारे Newspaper को प्रेजेंट करने का, क्योंकि आज से पहले मैंने इस तरीके से Newspaper को प्रेजेंट नहीं किया, ये पहला है, समझ गए। चलो अब दोस्तों यहाँ पे मैं आपको कुछ और बातें बता देता हूँ। अभी मैं ना कुछ स्टेट्स के नाम लेने वाला हूँ, उन स्टेट्स के नाम ध्यान से सुनते रहना। कौन कौन से राज्य के नाम ले रहा हूँ ध्यान से सुनना। आंध्र प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, असम, गोवा, गुजरात, हिमाचल प्रदेश, कर्नाटका, केरला, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, मणिपुर, मेघालय, ओडिशा, सिक्किम, तमिलनाडु, तेलंगाना, त्रिपुरा, पुडुचेरी। करना क्या है इन सब स्टेट्स का? तो दोस्तों ये स्टेट्स वो स्टेट्स हैं जहां की स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज के अंदर में वेमेन का रिप्रेजेंटेशन 10% से भी कम है। 10% से भी कम रिजर्वेशन आपको इन सभी स्टेट्स में, इनकी असेंबलीज में नजर आएगा। बाकी पार्लियामेंट में आपको बता चुका हूँ 14% के आसपास वेमेन का रिप्रेजेंटेशन है, समझ गए। अब उसके बाद दोस्तों कुछ और राज्य हैं जैसे बिहार, हरियाणा, राजस्थान, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, दिल्ली हो गया, है ना। तो ये कुछ स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज वो हैं जहाँ पर 10 से 12% वेमेन एम एल एज आपको देखने को मिलेंगे, member of, of legislative assembly देखने को मिलेंगी। यानी कि कुछ अगर महिलाओं को रिप्रेजेंटेशन मिला है तो कुछ इन्हीं स्टेट्स में मिला है, अदरवाइज काफ़ी सारे स्टेट्स ऐसे हैं जो कि काफ़ी पीछे छूट चुके हैं, ऐसा यहाँ पर मेंशन किया जा रहा है, समझ गए। अब आगे आते हैं। अब मैं आपको थोड़े दुनिया भर के एग्जाम्पल्स बताता हूँ। इन एग्जाम्पल्स को आप इंक्लूड कर सकते हो, ये एग्जाम्पल्स आपको डायरेक्टली हेल्प कर सकते हैं आपके प्रीलिम्स में, मेंस में, इवन यहाँ पर इंटरव्यू के अंदर भी कि वेमेन रिजर्वेशन क्यों चाहिए। आप देख पाओगे दुनिया भर में चल रहा है। अगर आप दुनिया भर में देखोगे तो वेमेन लीडर्स ने कहीं ना कहीं मेल लीडर्स को पीछे छोड़ दिया है। जो स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ हैं स्पेशली, जो खासकर काफ़ी सारे इंडेक्स में टॉप पर रहती हैं, इन स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ ने अपने यहाँ पर कुछ नई नीतियाँ, कुछ पॉलिसीज़, कुछ स्ट्रक्चर्स को यहाँ पर ये ऑलरेडी इंप्लीमेंट कर दिया है। और उन स्ट्रक्चर्स का मेन मकसद है कि जेंडर इक्वालिटी को सपोर्ट करना, वेमेन एम्पावरमेंट को लेकर काम करना, जिसमें यहाँ पर मेन पॉइंट है कि वेमेन का रिप्रेजेंटेशन पॉलिटिकल पोजीशंस में होना चाहिए या लीडरशिप पोजीशंस में होना चाहिए, क्योंकि महिलाओं का रिप्रेजेंटेशन होगा तो खासकर जो महिलाओं का एक रिप्रेजेंटेटिव है वो यहाँ पर बन पाएगा, महिलाओं के हित में यहाँ पर कोई बात करने के लिए होगा।
समझ गए। ऐसे यहाँ पर एक दूसरा कंट्री नॉर्वे, नॉर्वे ने इवन यहाँ पर अपने यहाँ पर कोटा सिस्टम ऑलरेडी 2003 में ही लागू कर दिया था और उस कोटा सिस्टम के तहत लगभग 40% ऑफ सीट्स जो नॉर्वे के कॉर्पोरेट बोर्ड्स की हैं वो कहीं ना कहीं महिलाओं के थ्रू रखी गई हैं, महिलाओं के लिए रखी गई हैं। समझ गए। और इसके बाद कुछ और कंट्रीज़ भी हैं, फॉर एग्जांपल रवांडा हो गया, सेंट्रल अफ्रीकन नेशंस हो गए, यानी कि अफ्रीका के भी कई सारे कंट्रीज़ हैं जहाँ पर एक समय पर भर भर कर जीनोसाइड हुआ करता था, बड़े बड़े हत्याकांड हुआ करते थे। और वहाँ पर जब से महिलाओं को ये लीडरशिप मिली है तब से जो चीज़ें हैं वो थोड़ा सा यहाँ पर रिजॉल्व हो पाई हैं, थोड़ी शांति बरक पाई है। ठीक है, जहाँ पर पहले फीमेल को लेकर कोई बातचीत नहीं हो पा रही थी, अब महिलाओं को थोड़ा सा यहाँ पे सपोर्ट मिल रहा है। कुछ ऐसे बड़े बड़े एग्जाम्पल्स आपको ग्लोबल एग्जाम्पल्स देखने को मिल जाते हैं। क्वेश्चन ये है कि सर अभी भी यहाँ पर इस बिल की आवश्यकता क्या है, तो यहाँ पर ये पॉइंट्स आप उसमें लिख सकते हो। ये पॉइंट्स मैंने सीधे मेंशन कर दिए हैं। पहली चीज़ देखो, वेमेन का पॉलिटिक्स में पार्टिसिपेशन हमारे देश में ऑलरेडी बहुत कम है, पहली चीज़। दूसरा, पेट्रियार्कल वैल्यूज़, यानी कि कहीं ना कहीं हमारी सोसाइटी में कई सारी जगह पर अभी भी ऐसा ही देखा जाता है कि जो फीमेल है वो घर के कामों के लिए मेल थोड़ा सुपीरियर है, यानी कि फीमेल से जो हमारी महिलाएं हैं उनसे पुरुष थोड़े ज़्यादा बेहतर, उनसे ऊपर हैं। ठीक है, कई बार यहाँ पर देखो जो महिलाएं हैं उनको फैमिली सपोर्ट भी नहीं मिलता है, फैमिली सपोर्ट की कमी होती है, एजुकेशन की कमी होती है, अवेयरनेस नहीं है उनके पास में। ठीक है, उसके बाद में हमारे जो है जब पूरी पॉलिटिक्स देखोगे तो उसमें क्रिमिनलाइजेशन बहुत ज़्यादा है। क्रिमिनलाइजेशन का मतलब यहाँ पर यह है कि भाई देखो, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को भी अगर आप देखोगे तो उस मेंबर ऑफ पार्लियामेंट में कई सारे ऐसे मेंबर होंगे जिनके ऊपर कई सारे केस दर्ज हुए होंगे। ऐसे लोग यहाँ पर नेता हैं, ज़्यादातर लोग वही हैं जो कि क्राइम में फंसे हुए हैं, बड़े सारे यहाँ पे मर्डर्स किए हुए हैं और भी बड़े बड़े कांड किए हुए हैं। तो वैसे लोग पॉलिटिक्स में उतरे हुए हैं और वो यहाँ पर आप कह सकते हो कहीं ना कहीं रिप्रेजेंटेशन अपना दे भी रहे हैं और पूरा इलेक्शन लड़ भी रहे हैं, काम भी कर रहे हैं, सरकार चला रहे हैं। तो वो कहीं ना कहीं यहाँ पर क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स कहलाता है। समझ गए। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर ये जब बहुत सारे कारण हैं जिसकी वजह से कहीं ना कहीं हमारे जो ये बिल है, इस बिल की बहुत ज़्यादा आवश्यकता हमको पड़ जाती है। क्वेश्चन यहाँ पर यह है दोस्तों, पता है ये जो बिल है जब से यहाँ पर इसके बारे में डिस्कशंस हुए हैं, इवन यहाँ पे कल से भी आप देखोगे तो लोग बट चुके हैं इंटरनेट पर। कुछ लोग यहाँ पर इसके फेवर में हैं और कुछ लोग यहाँ पे अगेंस्ट में हैं। आप लोग अपने पॉइंट ऑफ व्यूज़ को नीचे कमेंट सेक्शन में शेयर करना, आप इस बिल के फेवर में हो या फिर आप इस बिल के अगेंस्ट में हो। मैं आपको कुछ चीज़ें बताता हूँ। जैसे काफ़ी सारे लोग यहाँ पर फेवर में हैं, उनका कहना है बिल्कुल होना चाहिए, महिलाएं काफ़ी लंबे समय से पीछे छूटी हुई हैं पॉलिटिक्स के अंदर में, उनको होना चाहिए ताकि वो महिलाओं के इंटरेस्ट में बात कर सकें, क्योंकि आज के समय पर मेल का रिप्रेजेंटेशन ज़्यादा है तो वो महिलाओं के लिए ज़्यादा कुछ नहीं कर पाते हैं। तो काफ़ी सारे लोग की ये सोच है। और जो लोग यहाँ पर सपोर्ट करें इस बिल को, उनका कहना यह है कि भाई हमारी कंट्री एक डेमोक्रेटिक कंट्री भी है, हमारे पास में भाई डेमोक्रेसी है और डेमोक्रेसी में क्या है, हम सभी को यहाँ पर हिस्सा बनना है और इवन हमारा कॉन्स्टिट्यूशन भी जेंडर इक्वालिटी की बात करता है, तो भाई सभी को यहाँ पर एक रिप्रेजेंटेशन मिलना चाहिए।
ठीक है, तो वहाँ पर भी आप कह सकते हो जो वेमेन कैंडिडेट इनको सपोर्ट किया जा रहा है इस बिल के माध्यम से। लेकिन कुछ लोग हैं जो कि यहाँ पर इस बिल के अगेंस्ट में हैं, उनका कहना यह है ये रिजर्वेशन बिल्कुल भी सही नहीं है, इससे कहीं ना कहीं यहाँ पर बहुत सारे लोग ऐसे होंगे, कैसे, बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो कि यहाँ पर कहीं ना कहीं लायक होंगे, एजुकेटेड मेल होंगे, तो उन एजुकेटेड मेल की जो जगह है वो कहीं ना कहीं यहाँ पर इस रिजर्वेशन के माध्यम से जो वेमेन है उनको मिल जाएगी। ठीक है, ऐसा भी यहाँ पर कहना है। प्लस एक लोगों का यहाँ पर एक जो समूह है उनका कहना यह भी है कि ये जो रिजर्वेशन है, ये रिजर्वेशन एक निगेटिव इंपैक्ट डालेगा। फॉर एग्जाम्पल आज भी ना कई बार ऐसा डिस्प्यूट चलता रहता है, इंटरनेट पर भी लड़ाइयाँ देखती देखने को मिल जाती हैं कि भाई यहाँ पर तेरे को तो रिजर्वेशन मिला हुआ है तो इस रिजर्वेशन के माध्यम से आगे निकल गया, रिजर्वेशन ना होता तो तेरा क्या होता। तो वैसे यहाँ पे कहीं ना कहीं आगे प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। जो फीमेल उनको बोला जा सकता है कि आप तो रिजर्वेशन के माध्यम से यहाँ पर आपको ये सीट मिली है, नहीं तो फिर आप केपेबल नहीं हो। तो इस प्रकार की चीज़ें भी यहाँ पर दिखाई जा सकती हैं। तो अगेन जो लोग इसके अगेंस्ट में है उनके ये पॉइंट्स हैं, जो फेवर में है उनके क्या पॉइंट्स हैं वो मैंने आपको बताया। आपकी क्या राय है, आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है इस रिजर्वेशन बिल को लेकर, प्लीज़ आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से मेंशन करना। समझ गए इस बात को? तो ये पूरा का पूरा टोटल डिस्कशन मैंने आप लोगों को रिजर्वेशन बिल को लेकर कर दिया है। अब दोस्तों एक बात और है, ये जो बिल है ना ये रोटेशनल बेसिस पर है। रोटेशनल बेसिस पर मतलब यहाँ पर यह है कि ये बिल कभी मतलब कि ऐसे कह सकते हो कि महिलाओं को रखा जाएगा रिप्रेजेंटेशन में, कभी नहीं, या फिर कह सकते हो अभी ना बात ये भी की जा रही है जो बिल है लंबे समय तक नहीं रहेगा, कुछ पंद्रह सालों के लिए कराया जाएगा, उसके बाद यहाँ पर इसको हटा दिया जाएगा। तो ऐसी भी कुछ बातें हैं, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, वो सब यहाँ पर मैं आपके साथ में और डिटेल से डिस्कस करूंगा। बट अभी जो डिटेलिंग्स हैं जितनी प्रेजेंट है हमारे पास में न्यूज़ में, वो सारी डिटेलिंग्स मैंने आपके साथ में डिस्कस की हैं। आपके लिए एक आंसर लिखने के लिए एक अच्छा पॉइंट ऑफ व्यू या फिर एक अच्छा कंटेंट ऑलरेडी आपको रेडीमेड करके तैयार कर दिया गया है। समझ गए? चलो अब क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि अगर ये जो बिल है तैयार हो जाता है, पास करवाना होगा, तो ये कैसे पास होगा? यानी इसके लिए तो हमें संविधान में बदलाव करना पड़ेगा ना, ऑब्वियसली बात है अमेंडमेंट करना पड़ेगा। लेकिन ये जो बिल है ये पास कैसे होगा? तो इसको पास करवाने के लिए, क्योंकि ऑब्वियसली बात है एक बड़ा बिल है, तो हमारे 50% जो स्टेट्स हैं, 50% जो राज्य हैं, उनका भी एक अप्रूवल चाहिए होगा। ठीक है, ज़्यादातर वोट्स हम लोग को चाहिए होंगे, लगभग कह सकते हो 2/3 मेजोरिटी हमें दोनों हाउसेस में चाहिए होगी, लोकसभा राज्यसभा दोनों में 2/3 मेजोरिटी प्लस 50% स्टेट्स का अप्रूवल चाहिए होगा, उसके बाद जाके हम इस बिल को पास कर सकते हैं। आई होप आपको बात क्लियर हो चुकी है। तो यूपीए के एरा में 2008 वाला जो अमेंडमेंट बिल है ऑलरेडी पास हो गया था, लेकिन राज्यसभा से, लोकसभा से पास नहीं हुआ, इस वजह से कोई इसके ऊपर बातचीत हुई नहीं कि एक बिल को दोनों जगह से पास होना ज़रूरी है। वो पूरा कॉन्टेक्स्ट क्या था वो मैंने अभी आपको थोड़ी देर में समझाया। आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। अब अगले आर्टिकल पर बढ़ने से पहले दोस्तों यहीं पर मेक श्योर कर देना, वीडियो पे जो लाइक का बटन है प्लीज़ यार उसको प्रेस कर देना। हमारा एक छोटा सा टारगेट है फाइव के प्लस लाइक्स का, पाँच हज़ार लाइक्स का। आज आपको सपोर्ट करना है और इस वीडियो में हाईएस्ट लाइक्स पहुंचाने हैं। प्रॉब्लम्स कितने भी आता है निपटते रहेंगे, थोड़ा बहुत यहाँ पर यार कोशिश करेंगे। आई होप मुझे सपोर्ट मिलेगा। चलो आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। अगले आर्टिकल में दोस्त, दोस्तों देखो, मैं बार बार ये एक बात क्यों बोला हूँ सपोर्ट मिला, क्योंकि मैं पहले एक आध बार मैंने ट्राई किया है, पिछले साल मैंने ट्राई किया है, काफ़ी साल हो गए कमेंट थे सर नहीं Newspaper का यूज़ करो, Newspaper का यूज़ करो, मैंने कोशिश की थी पहले भी, लेकिन यहाँ पर कहीं ना कहीं बहुत सारे कमेंट्स मैंने देखे सर Newspaper का यूज़ करो डायरेक्टली, तो Newspaper का डायरेक्टली यूज़ नहीं कर सकते, क्यों नहीं कर सकते वो आज हमको पता चल गया है। इस चीज़ का डर देखो यार मुझे पहले से था, बट मैं अगर पीपीटी के थ्रू करता तो आज वो मतलब जो स्ट्राइक वगैरह है वो नहीं आती। खैर एनीवे जो भी हो गया है होन दो, आगे देखेंगे क्या होता है। अगला आर्टिकल जो है यहाँ पर बात की जा रही है three Hoysala temples declared world heritage site का। ओके एक मिनट, अभी आपने परसों एक आर्टिकल पढ़ाया था, अभी एक और चीज़ है शांति निकेतन जिसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट डिक्लेयर किया गया है। हाँ बिल्कुल सही समझ रहे हो। तो आज के समय पर हमारे इंडिया की लगभग 42 वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हो चुकी हैं 2023 में। अभी आज की तारीख तक जब आप ये वीडियो देख रहे हो तो टोटल हमारे पास में कितनी वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं, 42। इसको नोट डाउन कर लेना, वन डे एग्जामिनेशन में डायरेक्टली पूछा जाएगा क्या होती है वर्ल्ड हेरिटेज साइट, सब कुछ डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले ये समझो जो होयसला के अंदर टेम्पल्स हैं, कर्नाटका की हम बात कर रहे हैं दोस्तों, तो होयसला के जो टेम्पल्स हैं एक बेलूर में, तीन जगह का नाम दिया गया है, बेलूर, हेलेबिड, उसके बाद सोमनाथपुर। ये तीनों जगह कर्नाटका में है। यहाँ पर अलग अलग टेम्पल्स हैं, उस समय के हज़ारों साल पुराने टेम्पल्स आपको देखने को मिलेंगे। तो इनको यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट की लिस्ट में डाल दिया गया है, या फिर कह सकते हो यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का जो दर्जा है वो यहाँ पर दे दिया गया है। इससे क्या होगा, इससे ये जो जगह है इनका प्रमोशन होगा बहुत ज़्यादा, इंटरनेशनल टूरिज्म बनेगा, बाहर से बहुत सारे लोग आएंगे इन टेम्पल्स को घूमने के लिए, क्योंकि जब जब हमने देखा है किसी भी मोन्यूमेंट को या किसी भी जगह को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में ऐड किया जाता है, वहाँ पर टूरिज्म तेज़ी से इंक्रीज होता है। अब क्वेश्चन ये है, ये मंदिर कौन कौन से हैं? तो तीन जगह पर अलग अलग मंदिर हैं। जैसे बेलूर का जो मंदिर है वो है चेन्नकेशवा मंदिर, ठीक है, और उसके बाद में जो होयसला टेम्पल यहाँ पे हलेबी में आपको देखने को मिलेगा। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर केशवा टेम्पल देखने को मिलेगा सोमनाथपुर में, ठीक है। तो ये तीन टेम्पल अलग अलग जगह के आपको देखने को मिल जाएंगे, अलग अलग जगह पर अलग अलग मंदिर हैं जिनको अभी ये वर्ल्ड हेरिटेज साइट डिक्लेयर किया गया है। समझ गए। इसमें से कुछ मंदिर यानी जो स्टार्टिंग के दो मैंने आपको बताया, ये ऑलरेडी यूनेस्को की टेंटेटिव लिस्ट में है साल 2014 से। अब दोस्तों ये टेंटेटिव लिस्ट क्या होती है, थोड़ा सा वेट करो, आपको वो भी मैं आपको बताऊंगा। अब ये जो मंदिर है कहीं ना कहीं हमारे आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के प्रोटेक्शन के अंदर में आते हैं। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया लंबे समय से इनकी सुरक्षा कर रहा है। अभी फिलहाल यहाँ पर इनको वर्ल्ड हेरिटेज साइट डिक्लेयर किया गया, तो हमें ये चीज़ डिस्कस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इनका कंस्ट्रक्शन क्या है, कौन सा मटेरियल यूज़ किया गया है, टेम्पल का पूरा का पूरा जो स्ट्रक्चर है वो किस प्रकार का है, ये चीज़ें जाननी बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। ये कुछ फोटोज़ आप देख पाओगे, ये होयसला के टेम्पल्स का ही फोटो है। एक मंदिर ये है, वहाँ पर कुछ इस प्रकार से नक्काशियाँ बनाई गई हैं, कुछ इस प्रकार से कार्विंग की गई है। आप देख पाओगे उस ज़माने में इस प्रकार की आर्ट, मतलब अनबिलीवेबल।
अब आते हैं यहाँ पे इन टेम्पल्स के बारे में जानने के लिए। ये वो तीनों टेम्पल्स है दोस्तों जिनको यहाँ पे वर्ल्ड हेरिटेज साइट का टैग दिया गया। ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है, specially GS paper number one art and culture के पॉइंट ऑफ व्यू से। और आपके Newspaper में पेज नंबर फोन पर जी फोर पर जीएस पेपर नंबर वन में ये आर्टिकल ऑलरेडी मेंशनड है, ठीक है। तो पहला चेन्नकेशव टेम्पल कहाँ पर है? कर्नाटका के बेलूर हसन में। अब ये जो है इसका फॉर्मेशन इस टेम्पल को कब बनाया गया था? 1117 एडी में। लगभग उस समय पर वो जो पीरियड था वो विष्णुवर्धन जी का पीरियड था, ठीक है। किंग विष्णुवर्धन के पीरियड के समय पर इस टेम्पल को बनाया गया। इस टेम्पल पर जो मेन देवी देवता जब हम बात करते हैं तो जो मेन देवता हैं वो हैं लॉर्ड विष्णु। लॉर्ड विष्णु जी के ऊपर यहाँ पर इस, उनके लिए इस टेम्पल को बनाया गया है। मेनली जो है लॉर्ड विष्णु जी को ही हम लोग चेन्नकेशव के नाम से जानते हैं, ठीक है। इस टेम्पल का अगर आप लोग आर्किटेक्चर देखोगे तो बहुत ही ज़्यादा रिच है। रिच मतलब बाहर से आप देखोगे तो बहुत ही ज़्यादा नक्काशियाँ की गई हैं, बहुत डिटेल्स है यहाँ पर, सारी की सारी जो नक्काशियाँ हैं, जो कार्विंग्स है वो यहाँ पर की गई हैं। दोस्तों जो चेन्नकेशव नाम है इसका मतलब क्या है? चेना मतलब ब्यूटीफुल और केशवा मतलब विष्णु। तो विष्णु जी को डेडिकेट किया गया ये पूरा का पूरा मंदिर, आपने ध्यान में रखना है। ये जो मंदिर है इसको किस चीज़ से बनाया गया है? तो यहाँ पर एक वर्ड यूज़ किया जाता है क्लोरेटिक सेट्स, यानी सोप स्टोन। सोप स्टोन का यूज़ करते हैं। सोप स्टोन काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट होता है और सॉफ्ट होने की वजह से ही उसके ऊपर आप इस प्रकार की आर्ट कर सकते हो, ठीक है। वही चीज़ यहाँ पर आर्टिकल में मेंशन की गई है कि भाई ये जो सॉफ्ट स्टोन है, जो सोप है, ये काफ़ी सॉफ्ट होता है और इस पर आप कार्विंग कर सकते हो, नक्काशियाँ बना सकते हो। इन स्टोन्स का खासकर यूज़ किया गया है चेन्नकेशव टेम्पल में। दूसरा जो मंदिर है जिसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट का टैग मिला है वो है होयसलेश्वर टेम्पल। ये कहाँ पर है? अगेन हलेबीडु हसन कर्नाटका में आपको ये देखने को मिलेगा। इसका जो फॉर्मेशन किया गया है, जब इसको बनाया गया था तो वो साल था eleven hundred and twenty one C E। तो यहाँ पर जो मेन जो कौन से आ, हमारे कौन से गॉड है जिनको ये टेम्पल डेडिकेट किया गया है, तो वो लॉर्ड शिव जी हैं जिनको ये डेडिकेट किया गया है। लॉर्ड शिव जी जिनको यहाँ पर होयसलेश्वर के नाम से भी हम लोग जानते हैं, ठीक है। ये जो टेम्पल है काफ़ी पॉपुलर है क्योंकि इस टेम्पल के अंदर में लगभग 240 से ज़्यादा अलग अलग वॉल स्कल्पचर्स हैं, यानी कि जो दीवारें हैं वहाँ पर बहुत सारे 240 से ज़्यादा छोटे छोटे जो स्कल्पचर्स हैं, इस प्रकार की जो ये मूर्ति कला है वो यहाँ पर की गई है, समझ गए, जो कि अलग अलग थीम्स को हमें दर्शाते हैं। जो ये पूरा का पूरा वॉल कॉम्प्लेक्स है, यहाँ पर आपको तीन अलग अलग टेम्पल्स भी देखने को मिल जाते हैं। प्रॉपरली यहाँ पर जो स्टेप्स वगैरह हैं वो भी बनाई गई हैं, काफ़ी सारी स्टेप्स भी आपको यहाँ पर नजर आ रही होंगी। फिर जो तीसरा टेम्पल है वो है केशव टेम्पल। ये सोमनाथपुर मैसूरू कर्नाटका में आपको देखने को मिलेगा। ये टेम्पल का फोटो आपको नीचे दिख रहा होगा। इस टेम्पल को बनाया गया था 1268 सी में, खासकर नरसिम्हा थ्री के समय पर, उनके शासन के समय पर इस टेम्पल को बनाया गया। और ये जो टेम्पल है ये लॉर्ड कृष्ण जी को डेडिकेट किया गया है, लॉर्ड कृष्ण जी, ठीक है। स्पेशली उनको केशव, जनार्दन, वेणुगोपाल के नाम से भी जानते हैं। और दोस्तों यहाँ पर ये जो मंदिर है यहीं पर एक त्रिकुटा टेम्पल है। त्रिकुटा टेम्पल को डेडिकेट किया गया है लॉर्ड कृष्ण लॉर्ड कृष्ण जी को। और लॉर्ड कृष्ण जी के बेसिकली जो तीन फॉर्म्स हैं, उनके तीन फॉर्म्स को टेम्पल डेडिकेट किया गया है। वो तीन फॉर्म्स कौन कौन से हैं? जनार्दन, केशव और साथ ही साथ में यहाँ पर वेणुगोपाल।
अब यहाँ पर बोला जा रहा है कि जो ये अलग अलग फॉर्म्स है ना, इनकी मूर्तियाँ भी थी। जो मेन केशव आइडल है वो मिसिंग है, वो भी पता नहीं आइडल कहाँ पर है। दूसरा बाकी आप जनार्दन और साथ साथ में वेणुगोपाल आइडल की बात करोगे तो ये दोनों आइडल्स अभी टूट चुके हैं, डैमेज हुए हुए हैं, समझ गए। तो ये यहाँ पर मैंने आपको तीनों टेम्पल्स के बारे में कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन बता दी है। कोई भी क्वेश्चन अगर आप लोगों से UPSC प्रीलिम्स में पूछा जाता है, आप आराम से उसको हैंडल कर सकोगे। पहले इस प्रकार के क्वेश्चंस डायरेक्टली टेम्पल से संबंधित दोस्तों पूछे गए हैं। अब यहीं पर ना एक और चीज़ आती है, ये वर्ल्ड हेरिटेज साइट का टैग देता कौन है? तो ये है यूनेस्को। ध्यान रखना, यूनेस्को नाम की एक बॉडी है। आप थोड़ा सा यूनेस्को के बारे में जानेंगे, अगेन प्रीलिम्स और बाकी सारे एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट बॉडी। यूनेस्को की फुल फॉर्म है United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation. इस बॉडी को फाउंड किया गया था 1945 में। इसका जो हेडक्वार्टर है या जो बॉडी है पूरी लोकेटेड है पेरिस के अंदर, स्पेशली फ्रांस में। यूनेस्को के कुछ मेजर इनिशिएटिव्स हैं, very very important for UPSC prelims. तो मेजर इनिशिएटिव्स कौन कौन से हैं? मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम, ये भी यूनेस्को का ही एक इनिशिएटिव है। वर्ल्ड हेरिटेज प्रोग्राम जिसकी अभी हम बात कर रहे हैं, ये भी यूनेस्को ही लाता है। ग्लोबल जियो पार्क नेटवर्क हो गया, नेटवर्क फॉर क्रिएटिव सिटीज़ हो गया, atlas for world languages in danger हो गया। इस प्रकार के जितने भी इनिशिएटिव्स हैं ये सब यूनेस्को के इनिशिएटिव्स आपको देखने को मिल जाएंगे। पता है दोस्तों, यूनेस्को एक लिस्ट मेंटेन करके चलता है, टेंटेटिव लिस्ट। मैंने अभी आपको बताया जो हमारे होयसलास टेम्पल हैं, इसमें से जो स्टार्टिंग के दो टेम्पल्स हैं इनको 2014 से ऑलरेडी टेंटेटिव लिस्ट में रखा गया है। तो क्वेश्चन यह है कि ये टेंटेटिव लिस्ट करती क्या है? देखो दोस्तों, जो यूनेस्को की गाइडलाइंस हैं उसके अकॉर्डिंग बोला जाता है कि अगर किसी भी हमारे मॉन्यूमेंट को, किसी भी स्थल को, किसी भी स्मारक को अगर हमें वर्ल्ड हेरिटेज साइट दिलवाना है, वर्ल्ड हेरिटेज साइट का टैग दिलवाना है स्पेशली, तो उसके लिए कम से कम उस स्मारक को एक साल तक, कम से कम एक साल तक टेंटेटिव लिस्ट में होना पड़ेगा पड़ेगा। तो एक साल तक उसको, और जबकि हमारे टेम्पल तो 2014 से टेंटेटिव लिस्ट में है, तो कम से कम ये मिनिमम है, कम से कम एक साल तक यहाँ पर टेंटेटिव लिस्ट में होना पड़ेगा। उसके बाद इसका फाइनल नॉमिनेशन होगा और जैसी नॉमिनेशन हो जाएगा इसको वर्ल्ड हेरिटेज सेंटर में भेज दिया जाएगा। उसके बाद यहाँ पर इसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट का जो ये दर्जा है वो दिया जाएगा। अब क्वेश्चन यह है, यूनेस्को के जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं ये क्या हैं? वर्ल्ड हेरिटेज साइट एक ऐसी जगह हो सकती है जो कि यूनेस्को यहाँ पर उसको ये टैग देता है उसके स्पेशल कल्चर की वजह से, उसका हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंस की वजह से, उसका एक जो रिच इतिहास है उसकी वजह से यहाँ पर उसको ये जो टैग है वो दिया जाता है, ताकि आगे भी उसकी प्रोटेक्शन की जा सके। तो क्वेश्चन यह है कि आज के समय में कितने स्थल होंगे हमारे पूरे दुनिया भर में? देश की बात नहीं कर रहा हूँ, हमारे देश में कितने हैं वो अभी मैं आपको बताऊंगा, पहले भी पूरे वर्ल्ड की बात कर रहे हैं। तो अभी लगभग कह सकता हूँ अराउंड 1100 कितने 1100 यूनेस्को लिस्टेड साइट्स आपको देखने को मिलेंगे 167 कंट्रीज़ में। 167 कंट्रीज़ के अंदर में टोटल 1100 के आसपास है। अभी ये चेंज होते रहते हैं, ऊपर नीचे हो रहे होंगे ये। खैर अप्रॉक्स की बात करेंगे, अप्रॉक्सीमेटली 1100 के आसपास है। और दोस्तों पता है एक चीज़ भी है, ऐसा होता है कि हम लोग किसी स्थान को इसका ये साइट का टैग देते हैं, लेकिन इसमें ऐसा भी है कि किसी टैग, किसी साइट का जो टैग है वो छीना भी जा सकता है।
छीना जा सकता है क्या मतलब है, तो उसको देखो। साल 2021 में जो लिवरपूल है, लिवरपूल बेसिकली यहाँ पर यूनाइटेड किंगडम का, यूके का यहाँ पर एक बहुत बड़ा शहर है, ठीक है। इसको यहाँ पे वर्ल्ड हेरिटेज की जो लिस्ट है इसमें से हटा दिया गया था। क्यों? क्योंकि यहाँ पर वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स के अपने कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, उन रूल्स एंड रेगुलेशंस का उल्लंघन होता हुआ नजर आया इस सिटी के अंदर में। ऐसी 2007 में यूनेस्को के पैनल ने जो अरेबियन ऑरिक्स सेंचुरी है ओमान के अंदर में, इसको भी डिलिस्ट कर दिया, लिस्ट से बाहर निकाल दिया। क्यों? क्योंकि यहाँ पर इस सेंचुरी को पूरी तरह से बर्बाद किया जा रहा था, लगातार जो शिकार है वो चल रहा था जानवरों का, पेड़ों की कटाई हो रही थी, इस चक्कर में इसको निकाल दिया गया। क्योंकि हमारा काम है कि भाई इसको दर्जा दे रहे हैं ताकि इसकी प्रोटेक्शन हो सके और ज़्यादा बढ़िया तरीके से। ऐसे यहाँ पर जो एल्बे वैली है जर्मनी के अंदर में, इसको भी 2009 में इस लिस्ट से बाहर निकाल दिया गया था। क्यों? क्योंकि रिवर को यहाँ पर इसके आसपास ब्रिज बनाया गया, कंस्ट्रक्शन हो रहा था, जिसकी वजह से एनवायरनमेंट डैमेज हो रहा था। समझ गए? तो लिस्ट में ऐसा नहीं हमेशा ऐड किया जाता है, लिस्ट से किसी चीज़ को निकाला भी जा सकता है। इसमें यह ध्यान रखना, लेटेस्ट हमने 2021 में लिवरपूल को इस लिस्ट से बाहर निकाला था। भारत के अंदर जो यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं वो ये हैं, ठीक है। अभी कुछ दिनों पहले तक भारत में केवल 40 यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स थी, एकदम से पिछले दो दिनों में ये 42 हो चुकी हैं। दो कौन कौन सी ऐड हुई हैं? तो एक तो शांति निकेतन, आपको पता होगा, मैंने पढ़ाया भी है, ये एक टाउन है। शांति निकेतन एक टाउन है जो कि हमारे रविंद्रनाथ टैगोर जी ने एस्टेब्लिश किया था वेस्ट बंगाल के बीरभूम डिस्ट्रिक्ट में। डिटेल से मैंने आपको पढ़ा रखा है। तो एक तो यहाँ पर ये हो गया, तो ये जब ऐड हुआ तो इकतालीस हो गए, और उसके अगले दिन यहाँ पर होयसला टेम्पल्स को भी ये वर्ल्ड हेरिटेज साइट का टैग मिल गया। तो होयसला टेम्पल को जैसे टैग मिला तो ये 42 हो गए, बयालीस हो गए। टेम्पल्स वो बहुत सारे हैं, लेकिन होयसला टेम्पल्स में कर्नाटका के वो सारे टेम्पल्स आ गए, इस वजह से यहाँ पर उसको एक में ही काउंट किया जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर इस वजह से भारत के पास में आज के समय पर टोटल कितने 42 वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हो चुके हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं, वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में भी अलग अलग प्रकार होते हैं। जैसे कुछ होते हैं कल्चरल साइट्स, कुछ होते हैं नेचुरल साइट्स, और कुछ होते हैं मिक्स्ड वाले जिसमें दोनों के फीचर्स हों। तो अगर हम भारत की बात करेंगे तो हमारे पास में जो ये 42 वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं ना, इनमें से 34 तो कल्चरल साइट्स हैं, और हमारा जो ये टेम्पल है ये भी कल्चरल साइट में ही ऐड किया गया है। बाकी सात हमारे नेचुरल साइट्स हैं, और एक हमारे पास में मिक्स साइट है जिसको हम लोग कंचनजंगा नेशनल पार्क के नाम से जानते हैं। समझ गए, मिक्स प्रकार का है। तो भारत के पास में कितने सारे साइट्स हैं इसके हिसाब से अगर आप देखोगे तो भारत छठे नंबर पर देश आता है। भारत पूरे दुनिया में सिक्स्थ नंबर पर वो देश है जिसके पास में बहुत सारे ये वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं, ठीक है। तो इंडिया सिक्स नंबर पर आता है, इस बात को ध्यान रखना। हमसे पहले पांच देश कौन कौन से हैं? तो उसमें इटली है, चाइना है, जर्मनी है, फ्रांस है, स्पेन है। इनके पास में, जैसे इटली के पास में 58 साइट्स हैं, चाइना के पास में 56 हैं, जर्मनी के पास में 51 है, फ्रांस के पास में 49 है, स्पेन के पास में 49 है। तो इंडिया के पास में अभी यहाँ पर 42 है। आने वाले समय पर कह सकते हो कि ये दूर समय नहीं होगा जब भारत को चौथी प्लेस मिल जाए, यहाँ पर हमारे पास में कुछ और साइट्स मिल जाएँ, हमें हमारे स्थल को कुछ और टैग मिल जाए, जिसके बेसिस पर हम जल्दी यहाँ पर इस वाली स्पेस पर आ जाएँ। समझ गए? तो ये था यहाँ पे पूरा का पूरा आर्टिकल। आई होप दोस्तों आपको बहुत डिटेल से मैंने समझाया है, एक एक इन्फॉर्मेशन क्लियर करवाई है। कोई भी क्वेश्चन आएगा प्रीलिम्स में, जैसा मैं आपको Newspaper में समझाता था उसी प्रकार का डिस्कशन किया गया है।
नव आते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट एडिटोरियल पर। अब ये वाला article GS paper number two international relations के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। पेज नंबर सिक्स पर ये हमारा एक एडिटोरियल है जो कि साइड में दिया गया है। एडिटोरियल एग्जाम पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे डायरेक्टली हम इंडिया और कनाडा के रिलेशंस के बारे में दोस्तों बात कर रहे हैं। आपको पता होगा पिछले दो दिनों में बड़ी हलचल मच चुकी है। कल तो पूरे दिन भर लगातार जो पूरा मीडिया है इसी चीज़ को कवर कर रहा था कि इंडिया कनाडा के जो रिलेशंस हैं वो एक समय पर ठीक ठाक हुआ करते थे, लेकिन अभी जस्टिन ट्रूडो जो कि कनाडा के प्रधानमंत्री हैं, इनकी वजह से कहीं ना कहीं जो ये रिलेशंस हैं वो ख़राब होते हुए चले जा रहे हैं और ये रिलेशंस अपने डाउन लेवल पर आ चुके हैं। इतने डाउन लेवल पर आ चुके हैं कि भारत का जो डिप्लोमेट थे कनाडा के अंदर में, उन डिप्लोमेट को कनाडा ने बाहर निकाल दिया और उसके जवाब में हमने भी बाहर निकाल दिया। तो दोनों ने यहाँ पर बराबर का ये काम किया है। अब दोस्तों यहाँ पर इसी को लेकर ना पूरा का पूरा जो बवाल है वो मच चुका है। क्या पर्टिकुलर इशू है, आओ मैं आपको एक एक करके सारी बातें बताता हूँ। तो कनाडा के जो प्रधानमंत्री हैं जस्टिन ट्रूडो, इन्होंने भारत के ऊपर एलिगेशंस लगाने स्टार्ट कर दिए, कुछ इल्ज़ाम लगाने स्टार्ट कर दिए जिसका इनके पास में कोई प्रूफ नहीं था। ये एडिटोरियल मैंने पूरा लगा दिया है, कार्ड के आधा हिस्सा ये है, आधा इसके नीचे का हिस्सा यहाँ पर यह है, ठीक है। तो जस्टिन ट्रूडो हैं भारत के प्रधानमंत्री। कौन है जस्टिन ट्रूडो, ये आपको देख पाएंगे, ये हैं जस्टिन ट्रूडो, ठीक है। आगे आते हैं। अब क्या हुआ, इन्होंने भारत के ऊपर इल्ज़ाम लगाए। इल्ज़ाम क्या है कि एक कैनेडियन सिटीज़न है, कैनेडियन खालिस्तानी लीडर जिसका नाम है हरदीप सिंह निज्जार। हरजीम हरदीप सिंह निज्जार को रिसेंटली मार दिया गया है कनाडा में। तो जो जस्टिन ट्रूडो है, इन्होंने यहाँ पर यह बोला कि भारत का ही कोई एजेंट था जिसने यहाँ पे ये जो खालिस्तानी लीडर था हरदीप हरदीप सिंह, इसको मारा। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर इससे कनाडा काफ़ी नाराज़ है। कनाडा का कहना यह है कि इंडिया का एजेंट आके कैनेडियन सिटी सिटीज़न को मार देगा, ऐसा हम एक्सेप्ट नहीं करेंगे, ये और वो। लेकिन दोस्तों यहाँ पर इनके जो एलिगेशन है केवल इल्ज़ाम है, इनके पास में कोई ऐसा प्रूफ नहीं है कि इंडियन एजेंट ने मारा हो। इंडिया की साइड से यहाँ पर जवाब आता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, हमें इसके बारे में पता नहीं, हमें नहीं पता निज्जार को किसने मारा है। हरदीप सिंह निज्जार वो व्यक्ति है जो कि पूरी तरह से खालिस्तान को प्रमोट करता है, खालिस्तानी है और खालिस्तान की मांग करता है, समझ गए। कई सारी जगह पर जब हरदीप सिंह निज्जर के बारे में आप पढ़ोगे तो कई सारी जगह पर आपको डायरेक्टली लिखा हुआ मिलेगा, जो मीडिया है उसमें डायरेक्टली लिखा हुआ है खालिस्तानी टेररिस्ट करके। तो मिस्टर ट्रूडो के जो एक्यूजेशंस है, जो इनके इल्ज़ाम है, वो यहाँ पर यही कहना है कि इंडिया ने कहीं ना कहीं यहाँ पर अपना एजेंट भेज के मरवा दिया, ऐसा हम एक्सेप्ट नहीं करेंगे। और इसकी वजह से कहीं ना कहीं जो रिलेशंस है वो लगातार यहाँ पर और ज़्यादा ख़राब होते हुए चले जा रहे हैं। कहीं ना कहीं कुछ कंट्रीज़ ऐसी भी आई, फॉर एग्जांपल यूएस, ऑस्ट्रेलिया, थोड़ा बहुत यहाँ पर सपोर्ट उन कंट्रीज़ का भी कनाडा की साइड में देखने को मिला। वो पूरा मुद्दा क्या है वो मैं आपको अभी आगे आने वाले जो समय है उनमें जो डिटेल आर्टिकल्स आएंगे वो तब मैं आपको बताऊंगा उसके बारे में और डिटेल से। अभी फिलहाल एग्जाम पर्सपेक्टिव से जो पढ़ना है उसको हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे।
अब दोस्तों आपको पता होगा, मुद्दा ये भी है कि रिसेंटली जी ट्वेंटी का समिट भारत के अंदर में होता है और आपको पता होगा कनाडा भी जी ट्वेंटी का एक हिस्सा है। कनाडा भारत में आता है, यानी कनाडा के प्रधानमंत्री आते हैं और हमारे प्रधानमंत्री के साथ में पीएम मोदी के साथ में एक डिस्कशन चलता है इस जी ट्वेंटी समिट के दौरान। जो समिट वो चलता है ना, उस समिट में हमारे पीएम मोदी ने बहुत ज़्यादा कड़े शब्दों में खालिस्तान जो है बेसिकली इस, इस वाले मैटर को उठाया कि भाई देखो जो कनाडा सरकार है वो खालिस्तान को सपोर्ट ना करे। आप कनाडा क्या कर रहा है, एंटी इंडिया एक्टिविटीज़ को सपोर्ट कर रहा है। ये बात यहाँ पर पीएम मोदी मेंशन करते हैं। उसके बदले में जो कनाडा के प्रधानमंत्री हैं जस्टिन ट्रूडो, पता है क्या बहुत बोलते हैं, ये बोलते हैं कि जो कनाडा है यहाँ पर हम लोग फ्रीडम ऑफ स्पीच को प्रमोट करते हैं, लोगों के पास में खुलकर अपने पॉइंट ऑफ व्यूज़ रखने का हक है। अगर वो यहाँ पर खालिस्तान की बात करें तो करने दो, हम यहाँ पर उनके जो पॉइंट ऑफ व्यूज़ उसको सपोर्ट करेंगे। हम यहाँ पे कहीं ना कहीं जो ये फ्रीडम ऑफ स्पीच है उसको यहाँ पे प्रमोट करते हैं। हम यहाँ पे कहीं ना कहीं आप कह सकते हो इस तरीके से रोक टोक नहीं लगा सकते। तो ये बात कहीं ना कहीं डायरेक्टली ये दर्शाती है कि जो कनाडा है वो जो खालिस्तान उसका सपोर्ट में नजर आएगा। निज्जार के मैं बात कर रहा था, निज्जार कौन था? निज्जार खालिस्तानी टाइगर फोर्स केटीएफ का एक चीफ था, जो कि ऑलरेडी इंडिया में वांटेड है। इंडिया में इसको वांटेड डिक्लेयर कर दिया गया है। अलग अलग टेरर ऑपरेशंस पंजाब में जो यहाँ पर बड़े बड़े टेरर ऑपरेशंस हुए हैं, आतंकवादी घटनाएं हुई हैं नाइनटीन नाइन्टीज़ में, उसके पीछे इसी का हाथ था। उसके अलावा दोस्तों इंटरनेशनल लेवल पर इंटरपोल रेड कॉर्नर नोटिस भी जारी जा, जारी किया जा चुका है इसके खिलाफ। उसके बाद जाके यहाँ पे कैनेडियन सिटीज़न था, तो यहाँ पर इसको किसी ने मार दिया होगा, अब वो पता नहीं चला है किसने मारा है। तो इस वजह से यहाँ पर ये जो पूरा का पूरा जो मैटर है वो उठता हुआ नजर आया है। और ये देखते हुए क्या करा, कनाडा के जो यहाँ पर इनकी फॉरेन मिनिस्ट्री हैं, फॉरेन मिनिस्टर हैं मेलेनी जॉ जॉली, उन्होंने भी यहाँ पर कहीं ना कहीं इंडिया के ऊपर इस प्रकार की जो एलिगेशन है वो लगाने स्टार्ट कर दिए और कह दिया, और भारत का जो यहाँ पर डिप्लोमेट थे कनाडा के अंदर में उनको निकाल दिया, जाओ इंडिया। इंडिया ने भी उनके डिप्लोमेट को निकाल दिया, आप भी जाओ कनाडा, ठीक है, आपको कुछ टाइम दिया है हमने पाँच दिन का, आप भी तैयार हो जाओ कनाडा जाने के लिए। तो इस प्रकार से क्या हुआ, क्योंकि दोस्तों एक रिले एक दो कंट्रीज़ के जो संबंध है ना वो सबसे ज़्यादा डाउन लेवल पे तब आएंगे जब एक दूसरे के डिप्लोमेट को एक दूसरे के देशों में भेज दिया गया। समझ गए, अपने अपने देश भेज दिया गया, भाई जाओ अब आपकी ज़रूरत नहीं है। तो ये प्रॉब्लम्स लगातार बढ़ती चली गई और उसकी वजह से इंडिया कनाडा के बीच में जो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट होने वाला था, कई बार डिस्कशन हो चुके हैं, आठ नौ बार बातचीत हो चुकी है फ्री ट्रेड एग्रीमेंट को लेकर, वो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट थम गया। अब बात यहीं पर ख़त्म हो जाती है दोस्तों। अब पता नहीं यहाँ पे आगे कब फ्री ट्रेड एग्रीमेंट का डिस्कशन होगा। फ्री ट्रेड एग्रीमेंट का मतलब है यहाँ पर जो व्यापार होता इंडिया कनाडा के बीच में, उसमें हम काफ़ी छूट देते और उस छूट को देने से क्या होता है, इन दोनों के बीच में व्यापार बढ़ता, जिससे केवल एक देश को फ़ायदा नहीं होता, दोनों को फ़ायदा होता। तो कनाडा को भी फ़ायदा होता, इंडिया को भी फ़ायदा होता, लेकिन वो फ़ायदा कहीं ना कहीं यहाँ पर जो कनाडा है उसने दबा दिया। अब जो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है वो पॉज पर रख दिया गया है, उसके ऊपर रोक लगा दी गई है। देखते हैं आगे कभी रिलेशंस इंप्रूव होंगे तो इस फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के ऊपर वापस से डिस्कशंस किए जाएंगे। समझ गए। अब मैं आपको थोड़ा बेसिक इन्फॉर्मेशन बताता हूँ भाई, एग्जाम में क्या लिख कर आओगे अगर पूछ लिया जाएगा तो, है ना, उसके लिए भी पढ़ना ज़रूरी है।
पहले हम लोग कनाडा का मैप देखेंगे। तो यह है वर्ल्ड मैप और ये आपको हमारा इंडिया देखने को मिलेगा, हमारा भारत। तो भारत के कंपैरिजन में अगर आपको देखना पड़ेगा कनाडा, तो जाना है इधर वेस्टर्न साइड में। इधर चले, हमने मिडिल ईस्ट कवर किया, इधर यूरोप कवर किया, यूरोप से इधर आए नॉर्थ अटलांटिक ओशन आ गया, और इधर चलोगे तो यहाँ पर अमेरिका आया। अमेरिका के जस्ट ऊपर एक बड़ी बाउंड्री यहाँ पर शेयर करता है कनाडा। कनाडा अमेरिका के ऊपर एक बाउंड्री को शेयर करता है, आपको दिख रहा होगा, ठीक है। तो कनाडा कई सारे कंट्रीज के साथ में बाउंड्री शेयर करता है। इधर यूएस है, यूएस के जस्ट नीचे आपको मैक्सिको देखने को मिलेगा, ठीक है, मैक्सिको, यूएस और उसके ऊपर कनाडा। समझ गए, बहुत बड़ा देश है कनाडा। कितना बड़ा है मैं आपको बताता हूँ। हमारे पूरे दुनिया के अंदर अगर हम लैंड वाइज बात करें, यानी ज़मीन के स्तर पर बात करें, तो ज़मीन के स्तर पर सबसे बड़ी ज़मीन वाला देश कौन सा है? तो कहोगे वो तो हमें क्लियर पता है भाई, वो तो रशिया है। रशिया के बाद दूसरा देश, रशिया के बाद दूसरा देश कनाडा है दोस्तों। कनाडा लैंड वाइज अगर हम लोग बात करेंगे लैंड मास की तौर पर दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा कंट्री है। इसकी कैपिटल है ओटावा, ठीक है, ये आपको देखने को मिलेगा। बाकी कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन है उसको आप लोग यहाँ पर छोड़ भी सकते हो, डोंट वरी, इसका कोई यहाँ पर यूज़ इतना है नहीं। तो कनाडा एक देश है कहाँ का? नॉर्थ अमेरिका का यहाँ पर आपको कंट्री देखने को मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर ये अमेरिका है, ऊपर वाला नॉर्थ अमेरिका, नीचे वाला साउथ अमेरिका, जिसमें हमारा ब्राज़ील, वेनेजुएला, कोलंबिया, ये सारी कंट्रीज आती हैं। आप कनाडा की लोकेशन पढ़ रहे हैं तो थोड़ा सा और डिटेल से पढ़ना हमें काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। सबसे पहली चीज़, कनाडा एक सेकेंड लार्जेस्ट कंट्री है दुनिया में, जैसे मैंने बोला रशिया के बाद में, ठीक है। और कनाडा नॉर्थ नॉर्थ अमेरिका के अंदर यहाँ पे स्थित एक पूरा का पूरा कंट्री देखने को मिलेगा। कनाडा कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की और पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी पर काम करता है। कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की का मतलब है यहाँ पर एक ब्रिटिश राजा भी है, एक ब्रिटिश मोनार्क भी आपको देखने को मिलेंगे जो हेड ऑफ स्टेट हैं, लेकिन यहाँ पे पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी भी है। एक्चुअल जो सरकार चलती है वो कहीं ना कहीं जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स है वो चलाते हैं। इलेक्शन होने के बाद में यहाँ पर जो सरकार है वो पूरी की पूरी चलती हुई नजर आती है। और जो बॉर्डर है, आपको पता होगा यूएस और कनाडा के बीच में एक बॉर्डर मैंने आपको दिखाया था। उस बॉर्डर को दोस्तों हम लोग फोर्टी नाइन्थ पैरेलल नॉर्थ के नाम से जानते हैं। ध्यान रखना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, पहले कई बार इस तरीके के क्वेश्चन बने हुए हैं। फोर्टी नाइन्थ पैरेलल के नाम से हम लोग जानते हैं। तो मैंने आपको बताया ना, ऊपर कनाडा है, नीचे यूएस है, उसको जूम करके देखोगे तो ऐसा दिखेगा। तो ये जो हमारा यहाँ पर ये लैटिट्यूड जाता है ना, इसको हम लोग फोर्टी नाइन्थ पैरेलल नॉर्थ के नाम से जानते हैं, ध्यान रखना। यहीं पर इसी के ऊपर पॉइंट रॉबर्ट है, पॉइंट रॉबर्ट के साथ जो लेक ऑफ वुड्स है वो भी यहीं पर आपको देखने को मिल जाती है। तो फोर्टी नाइन पैरेलल नॉर्थ क्या है? ये बेसिकली आपने जो हमारा लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड पढ़ा होगा है ना ज्योग्राफी के अंदर में, तो ये जो हमारा लैटिट्यूड है लॉन्गिट्यूड है, उसकी जब हम लोग बात करते हैं तो बेसिकली उसी के बारे में यहाँ पर डिस्कशन किया जा रहा है। तो फोर्टी नाइन्थ पैरेलल पैरेलल नॉर्थ हमारा लैटिट्यूड का एक सर्किल है, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पर सर्किल जा रहा है, यहाँ पर इस तरीके से। तो ये फोर्टी नाइन्थ पैरेलल नॉर्थ, ये जो बाउंड्री है ये पूरी तरह से ऊपर कनाडा और नीचे यहाँ पर हमारा अमेरिका, तो कनाडा और अमेरिका को बीच में से डिवाइड कर देती है, इनके बीच में से ये फोर्टी नाइन पैरेलल नॉर्थ जाता है। और केवल यहाँ पर नॉर्थ अमेरिका से नहीं गुजरता है, ये फोर्टी नाइन पैरेलल नॉर्थ अमेरिका के साथ साथ Europe, Asia, Pacific Ocean, North America, Atlantic Ocean सभी से गुजरता है, जैसा आप यहाँ पे पूरी ये रेड वाली लाइन को देख पा रहे होंगे। ये बात क्लियर हो गई। तो आपसे क्वेश्चन बनेगा फोर्टी नाइन पैरेलल कौन से दो देशों के बीच में? तो सिंपल सा आंसर है कनाडा और यूएसए के बीच में। समझ गए।
अब इंडिया और कनाडा के कुछ बैकग्राउंड रिलेशंस को डिस्कस करते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे आपको ये समझ में आएगा कि रिलेशंस हमारे ख़राब हो चुके हैं आज के समय में, दोनों के संबंध बहुत लोवेस्ट लेवल पर आ चुके हैं। तो इसका नुकसान क्या होगा? सबसे पहले आप नुकसान समझो व्यापार के मामले में। दोनों देशों के बीच में जो व्यापार है वो बहुत बड़े लेवल पर है। मैं आपको बता दूं, भारत कनाडा का दसवां लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर था। 2022-23 में अगर हम बात करें लेटेस्ट ईयर में, तो इंडिया ने कनाडा को 4.10 बिलियन डॉलर का एक्सपोर्ट किया था और 2021-22 में हम लोगों ने 3.76 बिलियन डॉलर का एक्सपोर्ट किया था। यानी 2021-22 के कंपैरिजन में 2022-23 के साल में एक्सपोर्ट हमारा बढ़ा है। और इतना ही नहीं, इंडिया ने यहाँ पर कनाडा से काफ़ी कुछ इंपोर्ट भी किया है। 2022-23 में हम लोगों ने इंपोर्ट 4.05 बिलियन डॉलर्स का किया था और 2021-22 में 3.13 बिलियन डॉलर्स का किया था। तो यहाँ पर भी आप देख पाओगे जो इंपोर्ट है वो भी बढ़ा है और एक्सपोर्ट है वो भी यहाँ पर बढ़ा है पिछले दो सालों में। अब इंपोर्ट एक्सपोर्ट हम करते क्या हैं? जो मेजर आइटम्स हम कनाडा को एक्सपोर्ट करते हैं उसमें जेम्स हैं, ज्वेलरी हैं, precious item, pharmaceutical products, readymade garments वगैरह आपको देखने को मिलेंगे। दूसरी तरफ भारत इनसे इंपोर्ट क्या करता है? तो pulses, newsprint, wood pulp, asbestos, potash, iron, scalp, copper, mineral, इस प्रकार की चीज़ें हम लोग यहाँ पर इंपोर्ट करते हैं। फिर बात आती है इन्वेस्टमेंट की। तो इन्वेस्टमेंट में कनाडा कनाडा ने बहुत सारा पैसा इन्वेस्टमेंट कर इन्वेस्ट कर रखा है भारत में, बहुत सारा निवेश आया है। कैनेडियन पेंशन फंड्स ने यहाँ पर इन्वेस्ट कर रखा है पचपन बिलियन डॉलर इंडिया के अंदर में, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर जो क्यूमुलेटिव वहाँ का एफ डी आई है, that is foreign direct investment, तो कनाडा का जो एफ डी आई है दो साल 2000 से लेकर अभी तक, तो वो लगभग 4.07 बिलियन डॉलर्स का है। तो व्यापार आपस में, इन्वेस्टमेंट आपस में बहुत ज़्यादा है। और हम लोग फ्री ट्रेड एग्रीमेंट को लेकर डिस्कशन कर ही रहे थे, दोनों यहाँ पर कहीं ना कहीं अग्री कर रहे थे इस बात के ऊपर, लगातार डिस्कशन चल रहे थे, नौ बार बातचीत हो चुकी थी इस साल जुलाई तक। लेकिन अभी क्या हुआ, मैटर पूरा बिगड़ चुका है। अब यहाँ पर आप कह सकते हो इसके ऊपर पूरी तरह से रोक लग चुकी है, आगे अभी कोई ऐसा व्यापार को लेकर डिस्कशन थोड़े समय तक तो होगा नहीं। अब बात आती है यहाँ पर साइंस एंड टेक की। इन दोनों देशों के जो संबंध है ना, वो साइंस एंड टेक्नोलॉजी के माध्यम से भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दोनों देशों ने कहीं ना कहीं एक इंपॉर्टेंट फोकस किया है कि एक दूसरे का हम लोग साथ देंगे, इंडस्ट्रियल रिसर्च और डेवलपमेंट को आगे प्रमोट करेंगे। उसके साथ साथ यहाँ पर डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी को बनाया गया। ये किसके अंडर बनाया गया? आईसी इम्पैक्ट के अंदर। आईसी इम्पैक्ट क्या है? तो आईसी इम्पैक्ट है India Canada centre for innovative multidisciplinary partnership to accelerate community transformation and sustainability. ये बेसिकली यहाँ पर आईसी इम्पैक्ट्स हैं। तो इस प्रोग्राम के तहत बायोटेक्नोलॉजी को बनाया गया और यहाँ पर जॉइंट रिसर्च प्रोजेक्ट्स के ऊपर काम करना शुरू किया गया। उसके अलावा यहाँ पर आईसी इम्पैक्ट नाम की आप कह सकते हो ये पहली और इकलौती बॉडी है जो कनाडा और इंडिया के रिसर्च सेंटर फॉर एक्सीलेंस का काम करती है। तो इस तरीके से दोनों देशों ने कई सारी बॉडीज़, कई सारे सेक्टर्स में, स्पेशली साइंस एंड टेक में एक दूसरे का साथ दिया है। फिर बात आती है स्पेस सेक्टर में। तो अंतरिक्ष के मामले में जैसे भारत का स्पेस एजेंसी इसरो है, वैसे ही कनाडा का space agency Canadian space agency है। दोनों ने पहले भी मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन कर रखा है आउटर स्पेस को एक्सप्लोर एक्सप्लोर करने के लिए, आउटर स्पेस के बारे में और ज़्यादा जानने के लिए। इवन उसके साथ साथ अंतरिक्ष हो गया। अंतरिक्ष बेसिकली हमारा इसरो का ही एक बॉडी है, इसने कई सारी नैनो सैटेलाइट्स को लॉन्च किया है, जो कनाडा की सैटेलाइट्स हैं वो यहाँ पर लॉन्च की गई हैं।
उसके अलावा इसरो ने जो अपना 100 सैटेलाइट पीएसएलवी लॉन्च किया था 2018 में, उसमें हम लोगों ने कनाडा का जो first low earth orbit satellite है वो भी हमने लॉन्च किया था। तो कनाडा के कई सारे सैटेलाइट्स भारत ने लॉन्च किया, क्योंकि भारत के पास में कैपेबिलिटी है सस्ते दाम में और सटीक तरीके से हम सैटेलाइट्स को लॉन्च कर सकते हैं। तो हमने स्पेस श्रीहरिकोटा से इन सैटेलाइट्स को लॉन्च किया। फिर बात आती है सिक्योरिटी एंड डिफेंस की, तो दोनों देशों के बीच में सिक्योरिटी और डिफेंस को देखोगे तो दोनों देशों ने कहीं ना कहीं यहाँ पर भी काम किया है। जो स्टेटमेंट ऑफ इंटेंट है, इस प्रकार का कोऑपरेशन दोनों देशों के बीच में। फॉर एग्जांपल भारत का जो डिफेंस बॉडी है, डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन, और दूसरी तरफ कनाडा का यहाँ पर एक स्पेस बॉडी है, सॉरी स्पेस कर रहा हूँ, defence body Canadian defence research and development council. दोनों की जो ये डिफेंस बॉडीज़ हैं, इन्होंने यहाँ पर एक स्टेटमेंट ऑफ इंटेंट को 2015 में साइन किया। दोनों के बीच में जो कोऑपरेशन है दोस्तों, वो पिछले कुछ समय पर तेजी से बढ़ता हुआ नजर आया। इवन साल 2018 में दोनों देशों ने मिलकर डिसाइड किया कि हम टेररिज्म से लड़ने के लिए, आतंकवाद से लड़ने के लिए आपस में कोऑपरेट करेंगे। वो कोऑपरेशन किया भी गया। उसके माध्यम से एक जॉइंट वर्किंग ग्रुप बनाया इन्होंने, ताकि हम लोग यहाँ पर आतंकवाद से लड़ सकें, टेररिज्म से लड़ सकें। तो उसके लिए भी यहाँ पर आप देख पाओगे दोनों कंट्रीज़ के आपस में कोऑपरेशन बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। तो कहीं ना कहीं रिलेशंस डाउन होने की वजह से इन सब चीज़ों के ऊपर काफ़ी बड़ा इंपैक्ट आएगा। समझ गए ये बात? चलो आगे आता हूँ उसके बाद में। अब उसके बाद दोस्तों ये मैं आपको बता चुका हूँ, यहाँ पर आप देख पाओगे एक एडिटोरियल और है। इस वाले एडिटोरियल को हम डिस्कस नहीं करेंगे, क्यों? क्योंकि ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। प्रॉपर बैकग्राउंड डेटा मैं आपको पीडीएफ्स में प्रोवाइड करवा चुका हूँ। इस वाले आर्टिकल को कवर करने के लिए आपने क्या करना है, 22 अगस्त का वीडियो ओपन करना है। सिंपल सा यूट्यूब पर जाना, 22 अगस्त 2023 the Hindu by Deepak Yadav education डाल देना, आपके सामने वीडियो आएगा। उस वीडियो में खोलकर 17 मिनट्स 40 सेकेंड्स पर पहुंच जाना। 17 मिनट 40 सेकंड पर जैसे आप जाओगे ये आर्टिकल आपको मिल जाएगा, प्रॉपर एक्सप्लेनेशन मिल जाएगा। उसके बाद ये आर्टिकल भी ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है, तो ये भी एक एडिटोरियल है, स्पेशली हमारा टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट पर आया हुआ है, एक्सप्लेनर सेक्शन पर। तो इसको कवर करने के लिए आपने केवल 4 सितंबर का वीडियो ओपन करना है। ये आपको पता होगा वन नेशन वन इलेक्शन, यानी साइमल्टेनियस पोल्स को लेकर मैंने पूरा का पूरा जो ये पूरा वीडियो है, इस वीडियो में जो मेन डिस्कशन है, आधे घंटे का डिस्कशन मैंने इसको लेकर किया हुआ है, उससे कम टाइम का ही है, ठीक है। तो आप 4 सितंबर वाला टाइप करके, अगर आपने नहीं पता इसके बारे में तो आप यहाँ से पढ़ सकते हो। ये मैंने आपको बताया क्योंकि अगर मैं पढ़ाना बैठूंगा इसको दोबारा से तो बहुत समय लग जाएगा, ठीक है। इस वजह से प्लीज़ आप उसको एक बार गो थ्रू कर सकते हो। नेक्स्ट हमारे काम का आर्टिकल है। इस आर्टिकल को GS paper number 3 science and tech के पॉइंट ऑफ व्यू से लिंक करेंगे। पेज नंबर 12 पर यह आर्टिकल हमारा मेंशन्ड है। तो बात क्या की जा रही है, centre floats new science award. Science की कैटेगरी में ध्यान रखना, साइंस की कैटेगरी में नए अवार्ड्स लाए जा रहे हैं। जैसे यहाँ पर भारत रत्न वगैरह है, वैसे यहाँ पर साइंस की अवार्ड, साइंस की कैटेगरी में अवार्ड लाए गए हैं। तो राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार, अब यहाँ पर इनके पास में कह सकते हो 3 अलग अलग पुरस्कार दिए जाएंगे, खासकर विज्ञान के क्षेत्र में, साइंस के क्षेत्र में। एक विज्ञान रत्न होगा, फिर विज्ञान श्री होगा और विज्ञान युवा शांति स्वरूप भटनागर होगा। ये तीन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पे पुरस्कार दिए जाने वाले हैं। ये तीन विज्ञान टीम अवार्ड्स यहाँ पर सॉरी, इसके अलावा इसके बाद यहाँ पर तीन विज्ञान टीम अवार्ड्स भी होंगे। तो ये जो इन अवार्ड्स के विनर्स होंगे, जो विजेता होंगे इन विनर्स के, इन अवार्ड्स के, वो विजेता हर साल अनाउंस किए जाएंगे। हर साल कब? 11 मई को अनाउंस किए जाएंगे। 11 मई इंपॉर्टेंट है क्योंकि 11 मई को हम लोग नेशनल टेक्नोलॉजी डे का सेलिब्रेशन करते हैं। अभी मैं आपको बताऊंगा नेशनल टेक्नोलॉजी डे के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पे बात यह की जा रही है, लगभग कुछ सालों बाद हम साइंस की कैटेगरी में ज़्यादा रिकग्निशन देना शुरू कर रहे हैं और हमारी केंद्र सरकार ने लगभग कुछ पुरस्कार को तैयार कर दिया है, जिसमें से यहाँ पे बोला जा रहा है 56 जो प्राइजेस है वो दिए जाएंगे साइंस और टेक्नोलॉजी के सेक्टर में, ताकि हमारे जो साइंटिस्ट हैं, इनोवेटर्स हैं, उनको हम सपोर्ट कर सकें। बिल्कुल पद्म अवार्ड्स की तरह ही यहाँ पर ये आप कह सकते हो रिलेटेड है। और जो ये अवार्ड्स दिए जाएंगे विज्ञान के अंदर में, इन अवार्ड्स के अंदर में कैश होगा, ठीक है, कुछ पैसा दिया जाएगा। उसके अलावा सॉरी, इसमें कैश नहीं होगा, जैसे हमारे पद्म अवार्ड्स में कैश नहीं होता है ना, इसमें भी यहाँ पर कोई कैश कंपोनेंट नहीं होगा। कैश ना होने की बजाय इसमें कुछ सर्टिफिकेट्स होंगे, सर्टिफिकेट के अलावा मेडल वगैरह यहाँ पर दिया जाएगा किसी भी अवार्डी को। दोस्तों यहाँ पे बोला जा रहा है कि ये जो अवार्ड्स हैं इनके अंदर में होंगे, जैसे मैंने बोला कि तीन विज्ञान रत्न अवार्ड दिए जाएंगे, पच्चीस विज्ञान श्री अवार्ड दिए जाएंगे, पच्चीस विज्ञान युवा शांति स्वरूप भटनागर दिए जाएंगे और तीन विज्ञान टीम अवार्ड दिए जाएंगे। तो ये कुछ चार प्रकार के अवार्ड्स यहाँ पे साइंस की कैटेगरी में हम देने वाले हैं। और ये अवार्ड्स की जो घोषणा है हर साल वो ग्यारह मई को होगी, ग्यारह मई को, क्योंकि ग्यारह मई को हमारा नेशनल टेक्नोलॉजी डे होता है। लेकिन इसका डिस्ट्रीब्यूशन यानी कि ये तो केवल अनाउंसमेंट होगा ग्यारह मई को, लेकिन हाथ में कब दिए जाएंगे ये अवार्ड, वो तेईस अगस्त को दिए जाएंगे, क्योंकि तेईस अगस्त को आपको पता होगा एक इंपॉर्टेंट डे है। तेईस अगस्त को भारत का जो चंद्रयान थ्री है वो चांद पर लैंड किया था, इस वजह से बात क्लियर हो गई। तो ये भी एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर आपको यहाँ पे नजर आएगा, समझ गए। अब आगे आते हैं, थोड़ा सा यहाँ पे हम लोग नेशनल टेक्नोलॉजी डे के बारे में बात करेंगे। नेशनल टेक्नोलॉजी डे क्या है? तो दोस्तों यहाँ पर ये जो दिन है ना, इसको सबसे पहली बार ऑब्जर्व किया गया था इलेवेंथ ऑफ मई 1999 को। ग्यारह मई 1999 को सबसे पहला नेशनल टेक्नोलॉजी डे का सेलिब्रेशन हुआ। और इसका मेन मकसद है कि जो हमारे टेक्नोलॉजिकल अचीवमेंट्स हैं, हमारे भारत के जो साइंटिस्ट हैं, इंजीनियर हैं, उन्होंने कितना कुछ अचीव किया है, उनको सम्मानित करना, उनको सपोर्ट करना। और जो ये दिन है ना, ये दिन का जो नाम है वो किसने दिया था? हमारे former prime minister Atal Bihari Vajpayee ji ने यहाँ पर इस दिन की शुरुआत की थी, इस दिन को ऑब्जर्व करने की शुरुआत की थी। और हर साल यहाँ पर जो technological development board of India है, ठीक है, ये एक इंपॉर्टेंट बॉडी है। ये बॉडी क्या करती है? ये अवार्ड देने का काम करती है, नेशनल अवार्ड देने का काम करती है साइंस एंड टेक्नोलॉजी के सेक्टर में। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि ये नेशनल टेक्नोलॉजी डे का इंपॉर्टेंस क्या है, इसका सिग्निफिकेंस क्या है। तो दोस्तों ये दिन वो है जब भारत ने सक्सेसफुली अपना जो पोखरान में न्यूक्लियर टेस्ट है, न्यूक्लियर बॉम्ब है, उसकी टेस्टिंग की थी। ग्यारह मई 1998 में हम लोगों ने अपनी टेस्टिंग की थी, ठीक है, ग्यारह मई को हमने न्यूक्लियर बॉम्ब की टेस्टिंग की थी। इंडिया ने सक्सेसफुली उस दिन कह सकते हो अपना Shakti one nuclear fire missile भी ऑपरेशन में लाया, ठीक है, और हम लोगों ने यहाँ पर उसको पोखरान टू का नाम दिया, इसको कोड नेम दिया गया ऑपरेशन शक्ति। उसके अलावा जो न्यूक्लियर मिसाइल है इसको भी टेस्ट किया गया था भारत की army Pokhran test range Rajasthan के अंदर में।
और ये सेकंड टेस्ट था हमारा। मैं आपको बता दूं, इससे पहले हम पोखरान वन टेस्ट ऑलरेडी कर चुके थे। पोखरान वन का जो कोड नेम था वो ऑपरेशन स्माइलिंग बुद्धा था, जो मई में सेवन नाइनटीन सेवेंटी फोर में किया गया था। उसके बाद पोखरान टू किया गया था बाद में इसके, समझ गए। और इसी दिन यानी 11 मई 1998 में इसी सेम डे पर इंडिया ने अपना एक सक्सेसफुली जो त्रिशूल मिसाइल था, surface to air short range missile, इसको भी हमने फायर किया था, इसकी भी टेस्टिंग की थी। उसके अलावा यहाँ पे हमारा खुद का बनाया हुआ जो एयरक्राफ्ट हंस थ्री, उसको भी हम लोगों ने उड़ाया था। तो काफ़ी सारे काम हुए थे इलेवेंथ मई 1998 में, जिस बेसिस पर हम जो नेशनल टेक्नोलॉजी डे है उसको हम लोगों ने इलेवेंथ मई को ही यहाँ पर ऑब्जर्व किया। और इलेवेंथ मई को ही यहाँ पर साइंस के सेक्टर में ये सारे अवार्ड्स दिए जाएंगे। इन चारों अवार्ड के बारे में मैंने आपको बताया, ठीक है। और इनका अनाउंसमेंट इलेवेंथ मई को होगा, बाकी इनका जो खासकर डिस्ट्रीब्यूशन होता है वो तेईस अगस्त को यहाँ पर होता हुआ नजर आएगा, समझ गए। और इसके लिए यहाँ पर पूरी एक कमेटी वगैरह बनाई जाएगी, हर साल एक कमेटी बनेगी, उस कमेटी में यहाँ पर कुछ सेक्रेटरीज होंगे, छः साइंस मिनिस्ट्रीज होंगी, है ना। उसके अलावा फोर प्रेसिडेंट्स ऑफ साइंस होंगे, इंजीनियरिंग अकेडमिक्स, उसके बाद छः अलग अलग यहाँ पर साइंटिस्ट होंगे। अलग अलग साइंस कैटेगरी से, साइंटिस्ट की कैटेगरी से यहाँ पर कई सारे लोग आने वाले हैं जो कि इस कमेटी के अंदर बैठेंगे। उस कमेटी को पूरा गठन होने के बाद में ये सभी लोग डिसाइड करेंगे भाई किसको अवार्ड देना है, फिर वो अवार्ड का डिसीजन लेने के बाद में ग्यारह मई को अनाउंसमेंट किया जाएगा, समझ गए। आगे आते हैं उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। अगला आर्टिकल अगेन एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जीएस पेपर नंबर थ्री इकोनॉमी के पर्सपेक्टिव से स्पेशली पेज नंबर थर्टीन पर यह आर्टिकल हमारा प्रेजेंट है। बात की जा रही है ऑयल के प्राइसेस के बारे में। तो दोस्तों जो कच्चा तेल है, जो ऑयल के प्राइसेस है वो पिछले दस महीनों में काफ़ी ज़्यादा हो चुके हैं, बहुत ज़्यादा हाई हो चुके हैं। ऑयल के प्राइसेस अभी ट्यूसडे में ही एक परसेंट से थोड़ा ज़्यादा, मतलब वन परसेंट से भी ज़्यादा होते हुए नजर आए और पिछले दस महीनों में अगर हम बात करेंगे तो सबसे ज़्यादा ऑयल के प्राइसेस नज़र आ रहे हैं। रीज़न क्या है? सऊदी अरेबिया, रशिया जैसी कंट्रीज़ ने कहीं ना कहीं अपना जो ऑयल का प्रोडक्शन है इसको कट डाउन किया, जिसकी वजह से ऑयल के प्राइसेस तेज़ी से बढ़ रहे हैं। क्योंकि प्रोडक्शन कट डाउन हो जाएगा तो ऑब्वियस ही बात है इससे मार्केट में शॉर्टेज हो जाएगा, जबकि डिमांड तो बराबर ही है ही ना। तो डिमांड तो बराबर थी, लेकिन क्या हुआ, शॉर्टेज हो गया। शॉर्टेज होने की वजह से जो प्राइसेस है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए। तो जो हमारा ब्रेंट क्रूड होता है, आपको पता होगा कच्चे तेल दो प्रकार के होते हैं, एक होता है ब्रेंट क्रूड और दूसरा दूसरा होता है डब्ल्यू टी आई, ठीक है। ये मैं आपको इसके बारे में ऑलरेडी बताऊंगा आगे। जैसे ब्रेंट क्रूड और डब्ल्यू टी I, W T I को हम लोग वेस्ट टेक्सास इंटरमीडिएट के नाम से जानते हैं। तो यहाँ पे बोला यह जा रहा है कि जो ये ब्रेंट क्रूड है इसके प्राइसेस तेज़ी से बढ़ चुके हैं और आने वाले समय पर पॉसिबिलिटी है ये प्राइसेस और तेज़ी से इंक्रीज हों। पिछले साल नवंबर से अभी तक आप देखोगे तो सबसे ज़्यादा प्राइसेस हैं इस ब्रेंट क्रूड के, और कहीं ना कहीं यहाँ पर ये जो इश्यूज़ हैं ये हम दो हज़ार चौबीस तक फेस कर सकते हैं, इसकी वजह से प्रॉब्लम्स और बढ़ जाएंगी। अब यहाँ पर इसी वजह से हमारे दिमाग में एक क्वेश्चन आएगा कि अगर ये कच्चे तेल के दाम बढ़ जाते हैं तो भारत के ऊपर क्या असर पड़ेगा। दोस्तों आपको पता होगा इंडिया से हम ये कच्चा तेल मंगाते हैं, क्रूड ऑयल मंगाते हैं। इस कच्चे तेल को रिफाइन किया जाता है, रिफाइन करने के बाद हमें पेट्रोल और बाकी सारे जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स हैं वो मिलते हुए नजर आते हैं। तो इस कच्चे तेल के दाम अगर बढ़ जाएंगे तो भारत के ऊपर क्या असर पड़ेगा? सबसे पहला करंट अकाउंट डेफिसिट। भारत का जो यहाँ पर ऑयल प्राइसेस, जैसी ऑयल प्राइसेस इंक्रीज होंगे इंटरनेशनल लेवल पर हमारा इंपोर्ट बिल बढ़ जाएगा। दोस्तों हम लोग सबसे ज़्यादा कच्चा तेल इंपोर्ट कर रहे हैं अलग अलग देशों से।
तो इससे क्या होगा, हमें अब इंपोर्ट करने पे ज़्यादा पैसे देने पड़ेंगे। एक समय पर कम पैसा देकर तेल आ रहा था, अब हमें वही पैसा दुगना करके बढ़ाकर हमें वही तेल परचेज करना पड़ेगा, तो हमारा इंपोर्ट बिल बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। एक्सपोर्ट हमारा कम है ही, इससे हमारा जो कहीं ना कहीं जो करंट अकाउंट डेफिसिट है वो गड़बड़ा जाएगा। समझ गए, हम लोग बहुत ज़्यादा घाटे में पहुंच जाएंगे। दूसरी जो प्रॉब्लम आएगी वो है इन्फ्लेशन की। जैसे जैसे क्रूड प्राइसेस इंक्रीज होंगे, जैसे जैसे कच्चे तेल के दाम बढ़ेंगे, इससे यहाँ पर इन्फ्लेशन का एक बहुत बड़ा प्रेशर दुनिया भर के ऊपर पड़ेगा, हमारे देश के ऊपर भी पड़ेगा। ऑब्वियस सी बात है भाई, बाहर से महंगा तेल मंगाएंगे तो हम अपने देश में भी तो महंगा ही बेचेंगे ना, अपने देश में भी तो कॉस्टली बेचेंगे ना। और अगर कॉस्टली नहीं बेचेंगे तो उसकी वजह से जो एक इम्पैक्ट पड़ेगा वो पड़ेगा हमारी डायरेक्टली फिस्कल हेल्थ के ऊपर, हमारे देश के डेवलपमेंट के ऊपर। कहोगे ऐसे कैसे? तो देखो आपको पता होगा दोस्तों, जो कच्चा तेल होता है ना, इसको जो हमारी गवर्नमेंट है, जो हमारी सरकार है, वो मंगाती है बाहर से। मंगाने के बाद में इसके ऊपर में टैक्स लगाती है। अब दोस्तों जो टैक्स लगता है वो हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट अलग लगाती है और स्टेट गवर्नमेंट अलग लगाती है। ये दोनों सरकारें अलग अलग टैक्स लगा रही हैं। इसी वजह से यहाँ पर आपने को पता होगा हर एक राज्यों में जो तेल के प्राइसेस है वो अलग अलग होते हैं, क्योंकि वो स्टेट गवर्नमेंट के ऊपर डिपेंड करता है वो कितना टैक्स चार्ज करे तेल के ऊपर में। तो हुआ क्या, दोनों ने यहाँ पर टैक्स को लगाया। अब टैक्स लगाने से क्या होता है कि इनके पास में अच्छी खासी रेवेन्यू जनरेशन हो रही है। अब दोस्तों होगा क्या कि बाहर से जो इंटरनेशनल प्राइसेस है तेल के, अगर वो बढ़ जाएंगे और हमारे देश में जब हम उसको इम्पोर्ट करेंगे और इम्पोर्ट करने पर अगर हमें वो नॉर्मल प्राइस में ही बेचना है तो सरकार को अपने टैक्स काटने पड़ेंगे। अगर नॉर्मल प्राइस में नहीं बेचना है, बढ़ाकर बेचना है, तो सरकार अपना टैक्स तो बराबर लेगी। तो सरकार अगर अपना टैक्स बराबर लेगी तो ऑब्वियस सी बात है बाहर से दाम ज़्यादा है और हमारे देश में भी अब क्या होगा, ये महंगा बिकेगा। लेकिन अब अगर यहाँ पर कॉस्ट कम होगी, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर बाहर से हमने महंगा परचेज किया, सरकार ने सोचा नहीं यार हमारे देश में थोड़ा सा कम ही बेचना है, हमें वही प्राइस बेचना है, तो सरकार ने अपना टैक्स कट लिया, टैक्स को कम कर दिया। तो गवर्नमेंट जैसी टैक्स कम करेगी, गवर्नमेंट का जो रेवेन्यू है वो लॉस हो जाएगा। गवर्नमेंट का रेवेन्यू लॉस हो जाएगा तो इससे जो डायरेक्टली जो गवर्नमेंट का जो रेवेन्यू का जो खर्चा होता है, गवर्नमेंट जो भी पैसा कमाती है टैक्स से, वो सीधा कंट्री के डेवलपमेंट पर खर्च करती है, वो पैसा खर्च नहीं हो पाएगा। फिर वो वाले इश्यूज़ भी हमें फिर देखने स्टार्ट हो जाएंगे। इससे हमारी जो इकोनॉमी है, इकोनॉमी की जो रिकवरी है स्पेशली, वो काफ़ी ज़्यादा स्लो डाउन हो जाएगी। वहाँ पर भी हमें बहुत कुछ फेस करना पड़ेगा। समझ गए नाउ। अब नेक्स्ट आर्टिकल में दोस्तों यहाँ पे बात की जा रही है difference between Brent and WTI, क्योंकि मैंने आपको बोला कच्चे तेल दो प्रकार के होते हैं, एक होता है ब्रेंट क्रूड और एक होता है WTI यानी वेस्ट टेक्सास इंटरमीडिएट। दोनों के बीच में क्या यहाँ पर डिफरेंस है, उसको समझते हैं। सबसे पहले ओरिजिन की बात करते हैं, ये कहाँ से ओरिजिनेट होता है। जो ब्रेंट क्रूड होता है, जो कच्चा तेल होता है, ये हमारे नॉर्थ सी के ऑयल फील्ड से निकल कर आता है। नॉर्थ सी स्पेशली नॉर्वे वगैरह के आसपास, नॉर्थ सी के समुद्र से सीधा निकाला जाता है और उसके बाद यहाँ पर वो जहाज़ भर के लेकर आया जाता है। जो वेस्ट टेक्सास इंटरमीडिएट होता है WTI, आपको नाम से पता चल रहा होगा टेक्सास, ये स्पेशली यहाँ पर टेक्सास यानी यूएस के अंदर में यहाँ पर इसका प्रोडक्शन किया जाता है। यूएस में स्पेशली टेक्सास हो गया, लुइसियाना हो गया, नॉर्थ डकोटा हो गया, यहाँ सभी जगह पर सबसे ज़्यादा इस वेस्ट टेक्सास वाला जो इंटरमीडिएट तेल है इसका जो प्रोडक्शन है वो किया जाता है। तो WTI अमेरिका का सोर्स है, बाकी यहाँ पर जो ये ब्रेंट क्रूड है ये नॉर्थ सी से निकाला जाता है, इस बात को ध्यान रखना। अब दोनों के बीच में एक और डिफरेंस होता है लाइट और स्वीट का।
दोनों ही जो तेल होते हैं ना, ये थोड़े से लाइट होते हैं, लेकिन जो ब्रेंट वाला है, जो हम लोग नॉर्थ सी से निकाल कर ला रहे हैं, इसकी एपीआई ग्रेविटी ज़्यादा होती है। एपीआई ग्रेविटी ज़्यादा होने का मतलब क्या है? एपीआई मतलब होता है अमेरिकन पेट्रोलियम इंस्टीट्यूट ग्रेविटी। ये एक तरीके का इंडिकेटर है जो हमें ये दर्शाता है कच्चे तेल के अंदर कितना ज़्यादा गाढ़ापन है, उसकी डेंसिटी कितनी ज़्यादा है, समझ गए। तो यहाँ पर जो एपीआई ग्रेविटी है ये हमारे ब्रेंट वाले की ज़्यादा है, इस वजह से यहाँ पर ब्रेंट वाला थोड़ा सा डार्क, थोड़ा सा भारी होता है, जबकि डब्ल्यूटीआई वाला थोड़ा सा लाइटर हो जाता है। और डब्ल्यूटीआई वाला जो होता है, यानी वेस्ट टेक्सास वाला इंटरमीडिएट है, ये लोअर सल्फर के साथ में आता है, यानी इसमें सल्फर का कंटेंट बहुत कम होता है, 0.24%, जबकि जो ब्रेंट वाला कच्चा तेल होता है इसमें सल्फर ज़्यादा होता है, समझ गए, इसमें सल्फर ज़्यादा होता है 0.37%, इस वजह से डब्ल्यूटीआई को हम लोग थोड़ा स्वीटर भी बोल देते हैं। प्राइसेस की बात करेंगे तो जो ब्रेंट क्रूड है ये ओपेक कंट्रीज यहाँ पे इसके प्राइसेस को डिसाइड करती हैं। ओपेक कंट्रीज वो कंट्रीज हैं जो कि सबसे ज़्यादा तेल का प्रोडक्शन करती हैं, तो वो यहाँ पर डिसाइड करती हैं। बाकी यहाँ पर जो हमारा ब्रेंट क्रूड सॉरी डब्ल्यूटीआई होता है, डब्ल्यूटीआई बेसिकली यूएसए डिसाइड करता है उसके प्राइसेस को, ठीक है। डब्ल्यूटीआई का जो प्राइस का बेंचमार्क है वो यहाँ पर यूएस ऑयल प्राइसेस के बेसिस पर काम करता है, समझ गए। बाकी यहाँ पर अगर हमें ये तेल लेकर आना हो भारत के अंदर में तो पैसा किसके लिए ज़्यादा देना पड़ता है? ऑब्वियस ही बात है डब्ल्यूटीआई के लिए ज़्यादा देना पड़ता है। कहोगे क्यों? एक तो पहली बात तो दूर हो गया, दूसरा अगर हम ब्रेंट को मंगाते हैं, जो ब्रेंट वाला कच्चे तेल है, भारत ब्रेंट वाला ही सबसे ज़्यादा मंगाता है। क्यों? क्योंकि हम इसको सीधे नॉर्थ सी से मंगाते हैं। अब क्या होता है, यहाँ पर सीधा समुद्र से कच्चा तेल निकाला और निकालने के बाद में जहाज़ में भर के भेज दिया। लेकिन पता है जो डब्ल्यूटीआई होता है ये कहाँ से निकाला जाता है? लैंडलॉक एरिया से निकाला जाता है। ऐसे एरिया जिसके आसपास कोई समुद्र नहीं है, वहाँ से निकाल के लाए, फिर उसको यहाँ पर जहाज़ यानी बंदरगाह तक पहुँचाया, फिर जहाज़ में लोड किया, उसके बाद भिजवाया। तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे कॉस्ट थोड़ी ज़्यादा लग जाएगी लाने की, समझ गए। तो डब्ल्यूटीआई को जो कॉस्ट ऑफ शिपिंग है इसकी ज़्यादा हो जाती है, जबकि ब्रेंट क्रूड की कॉस्ट ऑफ शिपिंग कम हो जाती है। तो कहोगे इतना कुछ बताना ज़रूरी था? बिल्कुल बताना ज़रूरी था, क्योंकि UPSC हर बार दबा के क्वेश्चन पूछ रहा है क्रूड ऑयल से संबंधित, पॉसिबिलिटी इस बार ही पूछा जा सके। फॉर एग्जाम्पल UPSC ने 2011 में एक प्रश्न पूछा, in the context of global oil prices, दुनिया भर के जो ऑयल प्राइसेस हैं उसमें ये बताओ कि जो ब्रेंट क्रूड ऑयल है, है ना, ये अक्सर न्यूज़ में रहता है, तो ब्रेंट क्रूड ऑयल के ऊपर कौन सा टर्म इंप्लाई करता है ये बताना है। Brent crude Brent crude oil के ऊपर में कौन सा स्टेटमेंट लागू होता है ये आपने बताना है। पहली चीज़, ब्रेंट क्रूड ऑयल बेसिकली एक प्रकार का क्रूड ऑयल, एक प्रकार का कच्चा तेल है। दूसरा, Brent crude oil North Sea से निकाला जाता है। तीसरा, ब्रेंट क्रूड ऑयल के अंदर में जो सल्फर है बिल्कुल नहीं होता, डज नॉट कंटेन सल्फर। तो बताओ तीनों स्टेटमेंट में से कौन सा स्टेटमेंट सही है? तो ऑब्वियस सी बात है पहला वाला सही है, एक प्रकार का कच्चा तेल ही है, ये सिंपल सी बात है। दूसरा नॉर्थ सी अभी बताया था, नॉर्थ सी से निकाला जाता है, सही है ये भी। तीसरा वाला स्टेटमेंट गलत है, क्यों? आपको बताया था मैंने डब्ल्यूटीआई के अंदर तो सल्फर जो है नहीं होता और ब्रेंट के अंदर में सल्फर होता है। और यहाँ पे आपसे कहा गया कि ब्रेंट क्रूड ऑयल में सल्फर नहीं होता, भाई इसमें सल्फर ज़्यादा होता है, W T I, sorry, W T I से ज़्यादा ही सल्फर होता है, सल्फर दोनों में, लेकिन डब्ल्यू टी आई से ज़्यादा सल्फर ब्रेंट में है। इस वजह से यहाँ पर थर्ड वाला स्टेटमेंट गलत है। हमारा सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए यानी one and two only is the correct answer. समझ गए, आगे आते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर UPSC ने 2008 में एक सवाल पूछा। सवाल क्या था, how much is one barrel of oil approximately equal to. आपको पता होगा इंटरनेशनल लेवल पर जब भी हम कच्चे तेल की बात करते हैं तब भी हम बैरल में डिस्कशन करते हैं कि भाई यहाँ पर एक बैरल दो बैरल की बात करते हैं। तो एक बैरल में कितना लीटर होता है ये आपसे सीधा पूछा गया, तो इसका सही उत्तर है option number A B 159 litres के आसपास यहाँ पर एक बैरल में होता है। तो दोस्तों करते हैं हम लोग अपने लेक्चर को समाप्त, और जो आपसे मैंने मैप में देखने के लिए बोला था अनु अनामुडी शोला नेशनल पार्क को, इसको अच्छे से एक बार मैप में देख लेना। वैसे मैं आपको बता दूं केरला में यह स्थित है, उसके बारे में कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आपको प्रोवाइड करवा दी गई है। बाकी प्रीलिम्स वाले क्वेश्चन की बात करेंगे तो 2015 का ये क्वेश्चन था, पूछा गया था ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंस को कंट्रोल करने के लिए कौन सी बॉडी है, तो इसका सही उत्तर है option number B Montreal protocol. ठीक है, तो बी वाला हमारा सही उत्तर हो जाता है। तो ये था हमारा पूरा डिस्कशन। आई होप आपको मज़ा आया होगा। जैसा रोजाना के बेसिस पर होता है, काफ़ी कुछ डिस्कस किया है पूरे बेहतरीन तरीके से, प्रॉपर बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन के साथ में, जैसा हम ऑलरेडी कवर करते हुए आए हैं। तो प्लीज़ मैं चाहता हूँ आप लोग सपोर्ट करना। देखते हैं आगे क्या होता है, इस स्ट्राइक से निपटने की हम कोशिश करते हैं। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।